Yes people, good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। सो, आज से हम चालू करने वाले हैं आपका फास्ट ट्रैक बैच, और ये फास्ट ट्रैक बैच आपके मई नवंबर 2023 एग्जाम के लिए एप्लीकेबल है। So good evening to Prateek, Gaurav, Virendra, Srinivas, Hitesh, Sai Karti, I think Sai Karti मैं सही प्रोनाउंस कर पा रहा हूं। Aditya good evening, Gaurav good evening to all of you. कैसे हैं सब लोग? Sanpreet good evening, good evening to all of you. Suresh, Suresh, it's Shresh, Shresh, Shikha, Shikha, Khuziyama, right, सही मैं प्रोनाउंस कर पा रहा हूं। इरफान, हेमंत, एक जगह सिर्फ पू लिखा हुआ है तो शायद पूजा रहेगा, Pooja, Hitesh good evening, Hemant good evening, yes Kritika good evening, Rohit good evening, Charan good evening. चलिए तो सब लोगों को गुड इवनिंग बोला, और जिसको नहीं बोला है उसके लिए आप समझ लो good evening from my side. Okay, तो चलिए आज से हम चालू करने वाले हैं आपका फास्ट ट्रैक बैच, और ये फास्ट ट्रैक बैच आपके कौन से एग्जाम के लिए एप्लीकेबल है वो अपन देखते हैं। तो देखिए जो भी हम इस बैच में पढ़ेंगे that is applicable for the May and November 2023 examination of the CA final. तो CA FINAL के लिए आपका मई नवंबर 2023 एग्जामिनेशन, और अगर आप CMA FINAL के स्टूडेंट है तो CMA FINAL के लिए ये जो बैच रहेगा, जो CMA FINAL का आप एग्जाम दे रहे हैं, CMA FINAL का जो भी जून एंड दिसंबर 2023 का एग्जाम रहेगा उस एग्जाम के लिए ये बैच एप्लीकेबल है। तो सर ये सीए और सीएमए में क्या दोनों में DT सेम है? आंसर इज यस, दोनों में सेम है। सिर्फ एक टॉपिक एक्स्ट्रा है जिसका नाम है ब्लैक मनी, और वो ब्लैक मनी अभी तक सिर्फ सीएमए स्टूडेंट के लिए है, सीए स्टूडेंट के लिए नहीं है। सो ब्लैक मनी जो एक्ट है that is only applicable for CMA student, that is not applicable till now for the CA final. CA final के लिए एप्लीकेबल नहीं है। तो अगर आपके पास कॉम्पैक्ट रहेगा, अगर आपके पास नहीं है डोंट वरी, आपको चार पांच दिन के अंदर अंदर वॉल्यूम वन आपको मिल जाएगा। अब एक बात समझना, ये जो कॉम्पैक्ट वॉल्यूम रहेगा, अपन जो पढ़ने वाले हैं वो कॉम्पैक्ट से पढ़ने वाले हैं। यहाँ पे आपको इंडेक्स दे रखा है, इंडेक्स में जितने भी टॉपिक्स है वो टॉपिक्स दे रखे हैं। तो इस टॉपिक्स में देखेंगे तो लास्ट वाला जो एक टॉपिक है that is the black money act 2015 और यहां ब्रैकेट में लिखा हुआ है it is applicable only for CMA student. ये सिर्फ सीएमए स्टूडेंट के लिए एप्लीकेबल है, एज ऑफ नाउ सीए के लिए एप्लीकेबल नहीं है। लेकिन आशिना, एक चीज ये है कि जहां तक मुझे इनपुट्स मिल रहे हैं कि इन CA FINAL जो नवंबर 2023 का एग्जाम रहेगा, मई के लिए तो ऑब्वियसली ब्लैक मनी एप्लीकेबल नहीं है, बट नवंबर 2023 का जो CA FINAL का एग्जाम रहेगा वो CA FINAL के एग्जाम के लिए आईसीएआई है वो न्यू सिलेबस लॉन्च करने जा रही है। मोस्टली, मैं अभी मोस्टली वर्ड यूज कर रहा हूं, और उसमें उन्होंने ब्लैक मनी को इंक्लूड किया है, उसमें उन्होंने ब्लैक मनी को इंक्लूड किया है। तो मैंने क्या किया कि बुक में अभी जो आपको बुक मिली है उसी बुक में मैंने ब्लैक मनी भी डाल के दिया है कि if you are if you are appearing for the November 2022 November 2023 examination, और अगर नया सिलेबस आता है और नए सिलेबस में ब्लैक मनी एक्ट रहता है तो ऑलरेडी आपकी बुक में पहले से रहेगा करके, और उसके लेक्चर मैं यूट्यूब पे डाल दूंगा, डोंट वरी अबाउट दैट। ठीक है, चलिए तो हम चालू करने वाले हैं। सर एक बात बताइए, अगर नया सिलेबस आता है सीए में और हम जो है वो नवंबर 2023 टारगेट कर रहे हैं, तो क्या DT में कोई ज्यादा चेंजेस आएगा? आंसर इज नो। DT में जो है वो जय ज्यादा चेंजेस नहीं आने वाला। जहां तक मेरे पास जो इनपुट्स है, जो मुझे सुनने में मिल रहा है कि उल्टा CA FINAL में कुछ टॉपिक्स है वो हटा दिए जाएंगे। एक तो जैसे सैलरी का टॉपिक है वो ऐसे भी आता नहीं है, आज तक कभी आता नहीं है, तो सैलरी का टॉपिक हटा दिया जाएगा CA FINAL से। ऐसे एक दो टॉपिक और छोटे छोटे जो हटा दिए जाएंगे और उसकी जगह ब्लैक मनी एक्ट है वो जोड़ा जाएगा। ये छोटा सा चेंजेस है वो न्यू सिलेबस में आ सकता है इन द CA FINAL करके। ठीक है, चलिए अब हम चालू करते हैं अपना फास्ट ट्रैक बैच। और ये जो बैच है सर इसका नाम फास्ट ट्रैक है, तो क्या इसका में अपन बहुत ज्यादा फास्ट जाने वाले हैं? आंसर इज नो, इसमें हम बिल्कुल भी फास्ट नहीं जाने वाले। किसी ने मुझे यह पूछा कि सर क्या न्यू सिलेबस आएगा, उस न्यू सिलेबस में ओपन बुक एग्जाम होगा DT का? Answer is no, open book exam नहीं होने वाला है। और CA FINAL में कोई भी ओपन बुक एग्जाम नहीं होने वाला, एक्सेप्ट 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 जो पेपर नंबर सिक्स वो लोग डालने वाले हैं, दैट इज मल्टी डिसिप्लिनरी करके। तो जो मल्टी डिसिप्लिनरी वाला एक सब्जेक्ट जो है उसका ओपन बुक एग्जाम होगा, बाकी किसी भी सब्जेक्ट के लिए ओपन बुक एग्जाम का अभी तक मेरे को नहीं लग रहा है। और जहां मुझे पता चला कि अभी तक नहीं होने वाला, ओपन बुक एग्जाम नहीं होने वाला, और DT में तो खासकर नहीं होने वाला, क्योंकि DT में अगर ओपन बुक कर दिया जाए, ओपन बुक में आप क्या दे सकते हो, या तो बेयर एक्ट दे सकते हो करके, ठीक है, बाकी आप क्या ओपन बुक में करा सकते हो। और जब बेयर एक्ट दे दिया तो DT एक कोर पेपर होता है CA FINAL के, तो बच्चों को रिटेन करना चाहिए। तो यहां पे इंस्टीट्यूट का भी यह मानना है कि नहीं, हम DT को ओपन बुक नहीं करेंगे, ठीक है, तो ओपन बुक नहीं होने वाला। ओल्ड वालों को कितने अटेम्प्ट मिलेंगे गौरव? जहां तक मेरे को इनपुट है उसके हिसाब से सीधा फर्स्ट अटेम्प्ट, कोई एक भी अटेम्प्ट नहीं मिलेगा, ओल्ड से सीधा न्यू में ट्रांजिशन हो जाएगा। मींस अगर नवंबर 2023 के लिए एप्लीकेबल होता है तो सीधा मई के बाद सीधा नवंबर 23 न्यू के लिए होगा, जहां तक मुझे इनपुट्स मिल रहे हैं उसके हिसाब से।
ऐसा क्यों? क्योंकि बहुत सारे बच्चे नहीं देंगे, मतलब ओल्ड में क्यों कंटिन्यू करेंगे जब न्यू सिलेबस में अगर मान लो पेपर ही 6 है और जो दो पेपर है कॉस्टिंग और लॉ है, वो पेपर ऐसे भी अगर सेल्फ पेस मॉड्यूल में चले जाते हैं और जब आपके पास पेपर 6 है तो कोई भी क्यों ओल्ड कोर्स के साथ कंटिन्यू करेगा जब ज्यादा मेजर चेंजेस नहीं है। ज्यादा मेजर चेंजेस नहीं है, कुछ छोटे मोटे चेंजेस रहेंगे तो कोई भी ओल्ड कोर्स के साथ कंटिन्यू करना नहीं चाहेगा। So this is all about the अगर न्यू सिलेबस नवंबर 2023 के लिए एप्लीकेबल होता है तो क्या होगा। तो एक चीज समझना, ये जो बैच में हम पढ़ने वाले हैं ऑब्वियसली हम मई नवंबर 2023 दोनों के लिए पढ़ेंगे, बट अगर नवंबर 2023 अटेम्प्ट के लिए आप एग्जाम दे रहे हो और ये बैच आपने लिया है और अगर कुछ ऐसा अपडेट आता है तो I will provide you the video for same, don't worry about that, as well as the notes. अगर मान लो ऐसा हो जाए कि कोई कॉन्सेप्ट उन्होंने DT में तो क्या ही चेंज होगा, क्योंकि ultimately it is based on the law, तो लॉ में अब क्या चेंज हो सकता है, कुछ भी चेंज नहीं हो सकता। बट अगर कुछ भी ऐसा एडिशनल आता है और अभी आप ये बैच अटेंड कर रहे हैं नवंबर 23 वाले, डोंट वरी अबाउट दैट, सब चीजें हम कवर करने वाले हैं आपके हिसाब से। चलिए तो सर हम जो है वो क्या पढ़ने वाले हैं, तो हम पढ़ने वाले हैं सीए और CMA FINAL का डायरेक्ट टैक्स का पेपर। सीए में पेपर नंबर 7 है, अभी अभी जो पेपर नंबर है मई 2023 वालों के लिए पेपर नंबर 7 है DT का पेपर। और अगर ये चेंजेस होता है नवंबर 2023 के लिए, अगर न्यू सिलेबस आता है तो यहां पे DT का जो पेपर है वो पेपर नंबर 5 बन जाएगा, क्योंकि 3 पेपर रहेंगे फर्स्ट ग्रुप में और सेकंड ग्रुप में 5 नहीं रहेगा, पेपर नंबर 4 बन जाएगा। DT will be the paper number 4, IDT will be the paper number 5 and 6 will be the multi disciplinary वाला पेपर। ऐसे पेपर नंबर ये जो है ये आपका 4 बन जाएगा अगर न्यू सिलेबस 2023 के लिए आता है तो। अब एक और चीज समझना, सीएमए की अगर मैं बात करूं तो सीएमए के लिए पेपर नंबर 15 16 करके है। पहले 2016 वाले सिलेबस में पेपर नंबर अलग था, अभी नए सिलेबस जो आया है 2022 वाला सीएमए इंस्टीट्यूट का, उसमें ये पेपर नंबर जो है वो पेपर नंबर को चेंज किया है, बट कंटेंट कुछ भी चेंज नहीं हुआ है। So it is applicable for you also. चलिए अब सर एक बात बताइए, हम चालू करते हैं आज से फास्ट ट्रैक बैच। हाँ, आज से हम फास्ट ट्रैक बैच है वो चालू करते हैं। और इस फास्ट ट्रैक बैच में सर हम कैसे पढ़ने वाले हैं, तो एक बात बताऊं, एक मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट रहेगी। पहली चीज बता दूं, ये फास्ट ट्रैक बैच कोई फास्ट ट्रैक बैच नहीं है, it is not a cut short कि इसमें कट कर दिया जाएगा समथिंग लाइक दैट, नहीं। मेरा जो एक वीडियो है जो आपने देखा होगा जिसमें मैंने बताया है रेगुलर बैच और फास्ट ट्रैक में क्या डिफरेंस है। रेगुलर बैच में हम क्लास में लिखवाते हैं बहुत सारी चीजें, मैक्सिमम क्वेश्चन ऑलमोस्ट क्वेश्चन है वो क्लास में डिस्कस होते हैं, बट फास्ट ट्रैक बैच में ऑब्वियसली जो क्वेश्चन डिस्कशन है वो थोड़ा लिमिटेड होगा। I will cover the question in classroom, don't worry about that, but some similar question I will give you in the homework जो आपको होमवर्क में करना रहेगा। तो मेरा सबसे पहला रिक्वेस्ट आप लोगों से यही है कि जो आपको होमवर्क दिया जाता है वो होमवर्क को आप टाइमली करेंगे और थोड़ा बहुत होमवर्क करना पड़ेगा।
और दूसरी चीज ये है कि आपको रिवाइज करके आना है, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, ओनली 30 मिनट्स रिवीजन का लगेगा। जितना मैं पढ़ाऊंगा 3 घंटे में आप 30 मिनट्स में इसको रिवाइज कर लेंगे और 30 मिनट्स में रिवाइज करके आएंगे दूसरे दिन और उसके आगे हम बढ़ेंगे। आपको क्या मटेरियल फॉलो करना है, कॉम्पैक्ट और कंपाइलर ये आपको फॉलो करना है, और जो आपका एग्जाम होगा उसके लिए जो एमटीपी, आरटीपी, आईसीआई का आएगा वो आपको फॉलो करना है। तो that should be material you should follow for your examination. Compact exhaustive है, answer is yes, compact exhaustive है, डोंट वरी अबाउट दैट, क्योंकि अगर आप बुक का वॉल्यूम 1 देखते हैं तो वॉल्यूम 1 में ही देयर इज अ 450 के approx pages and in volume 2 also there is a 140 pages, so 540 pages के करीब है वो आपका बुकलेट है, उसके साथ साथ कंपाइलर भी है। तो ये आपके लिए एग्जॉस्टिव मटेरियल है, इतना आप ढंग से करके जाएंगे आप आराम से अच्छा स्कोर कर पाएंगे इस पेपर में। चलिए अब उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। सर अगर हम कॉम्पैक्ट कंपाइलर करते हैं तो क्या हमको आईसीआई का मटेरियल करने की जरूरत है? Answer is no, there is no need, because मैं जितने भी प्रैक्टिकल क्वेश्चन आईसीआई मटेरियल में दे रखे हैं that all question we already covered, all question जितने भी क्वेश्चन हैं वो सब क्वेश्चन आपके ऑलरेडी कवर्ड हो चुके हैं और वो आपके ऑलरेडी कवर्ड हो जाएंगे करके, ठीक है। मींस आपके कंपाइलर में ऑल क्वेश्चन कवर्ड है तो आईसीआई मटेरियल आप अगर DT पेपर के लिए नहीं देखेंगे तो भी चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, बिकॉज पेपर अपने आप में बहुत वास्ट पेपर है और इस वास्ट पेपर को मैनेज करना लास्ट के डेढ़ दिन में वो ज्यादा डिफिकल्ट होता है। तो इसके लिए आप जो मटेरियल है उस मटेरियल पे आप स्ट्रिक्ट रहिए और उसको आप ढंग से पढ़िए और ढंग से रिवाइज करिए। चलिए उसके बाद में हम जो पढ़ने वाले हैं सर, इस पेपर का नाम क्या है? तो इस पेपर का नाम है direct tax and international taxation. Sir एक बात बताइए, आज अपन थोड़ी नॉर्मल नॉर्मल सी बातें करेंगे पहले पार्ट में, तो बहुत इजी इजी सी बातें करेंगे जो आपने कहीं ना कहीं पे पहले पढ़ा होगा या कहीं ना कहीं पे आपने सुना होगा, वैसी छोटी छोटी बातें करेंगे आज। सबसे पहली चीज एक बात बताइए सर, हम जो पढ़ने वाले हैं यहां पे, हम डायरेक्ट टैक्स पढ़ने वाले हैं और डायरेक्ट टैक्स में आपका इनकम टैक्स पढ़ने वाले हैं, बिकॉज डायरेक्ट टैक्स में पहले एक वेल्थ टैक्स और हुआ करता था, अभी वेल्थ टैक्स नहीं है, अभी उसकी जगह सिर्फ इनकम टैक्स है इंडिया में। वेल्थ टैक्स को उन्होंने हटा दिया, पहले हुआ करता था अब नहीं है। तो मेरा क्वेश्चन आपसे यह है कि आप लोग जो इनकम टैक्स लॉ पढ़ने वाले हैं या इनकम टैक्स एक्ट पढ़ने वाले हैं, हम लोग इस बैच में इनकम टैक्स लॉ पढ़ने वाले हैं या इनकम टैक्स एक्ट पढ़ने वाले हैं? चलिए मुझे बताइए, हम इनकम टैक्स लॉ पढ़ने वाले हैं या फिर इनकम टैक्स एक्ट पढ़ने वाले हैं? बताइए बताइए क्या पढ़ने वाले हैं हम। एक और बहुत जरूरी चीज कि आपको रिप्लाई करते रहना पड़ेगा, जब आप लाइव बैच अटेंड कर रहे हो तो आपको रिप्लाई करते रहना पड़ेगा। मुझे बताइए आप इनकम टैक्स लॉ पढ़ने वाले हैं या इनकम टैक्स एक्ट पढ़ने वाले हैं?
हम्म, लॉ या एक्ट? बहुत सारे लोग बोल रहे हैं हम इनकम टैक्स लॉ पढ़ने वाले हैं, कुछ लोग बोल रहे हैं हम इनकम टैक्स एक्ट पढ़ने वाले हैं। चलिए एक काम करते हैं, हम आपका मटेरियल देख लेते हैं आईसीएआई की वेबसाइट पे। और आईसीएआई क्या पढ़ाती है आपको, आईसीएआई क्या बोलती है आपको, इनकम टैक्स लॉ पढ़ना है या इनकम टैक्स एक्ट पढ़ना है। तो मैं स्टूडेंट सेक्शन पे गया और स्टूडेंट सेक्शन पे अगर मैं बोर्ड ऑफ स्टडी में जाता हूं और बोर्ड ऑफ स्टडी के पोर्टल पे एज ऑफ नाउ आपका जो स्टडी मटेरियल दे रखा है CA FINAL का, तो CA FINAL का स्टडी मटेरियल में पेपर नंबर सेवन की बात करता हूं, direct tax and international taxation. अब एक बात समझना, study material applicable for May November 2022 के लिए अभी तक अपडेट है। जिस दिन को ये मैच बैच चालू कर रहा हूं उस दिन सिर्फ मई नवंबर 2022 वाला स्टडी मटेरियल अभी तक अपडेटेड है। सर एक है ना, एक चीज मैं आपको बता दूं, नवंबर 2023 से there will be a new syllabus. तो मई 2023 के लिए मेरे को ऐसा लग रहा है ICAI will not issue the new study material. मई 2023 के लिए जहां तक मुझे पता चल रहा है कि न्यू स्टडी मटेरियल नहीं आने वाला, ये ओल्ड स्टडी मटेरियल रहेगा और उसके साथ में सिर्फ अमेंडमेंट का सप्लीमेंट्री आईसीएआई देगी। So there what will be the for May 2023। मैं क्या बोल रहा हूं, सीए की बात कर रहा हूं। तो मई 2023 के लिए जो है वो शायद न्यू स्टडी मटेरियल नहीं आएगा, ओल्ड स्टडी मटेरियल ही रहेगा और उसके साथ में आईसीएआई एक सप्लीमेंट्री इशू करेगी। बट नवंबर 2023 से mostly there will be a new syllabus, तो उस टाइम पे उनका जो न्यू स्टडी मटेरियल आएगा। तो चलिए हम लॉ पढ़ने वाले हैं या एक्ट पढ़ने वाले हैं, तो हम एक काम करते हैं, जो डायरेक्ट टैक्स है हर जगह क्या लिखा हुआ है, डायरेक्ट टैक्स लॉस। यहां पे डायरेक्ट टैक्स में ऐसा नहीं लिखा हुआ कि इनकम टैक्स एक्ट पढ़ने वाले हैं, यहां पे हर जगह क्या लिखा हुआ है, हम लॉ पढ़ने वाले हैं। हम जो है वो लॉ पढ़ने वाले हैं। तो देखिए आप यहां हर जगह क्या लिखा हुआ है, लॉ पढ़ने वाले हैं, तो हम यहां पे लॉ पढ़ने वाले हैं। और लॉ में मेजरली ऑब्वियसली यहां पे इनकम टैक्स लॉ ही है करके, यहां पे देखिए income laws and procedure under the income tax act है, वो हम पढ़ने वाले हैं। तो लॉ पढ़ने वाले तो क्वेश्चन ही आता है सर एक्ट और लॉ में फर्क क्या होता है? सर एक्ट और लॉ में फर्क क्या होता है? तो एक चीज ध्यान रखना आप लोग, देखो लॉ जो है ना वो एक वाइडर टर्म होता है, ये लॉ है, लॉ एक वाइडर टर्म होता है, और ये जो है ना ये लॉ है, और इस लॉ के अंडर बहुत सारी चीजें आती है, जैसे एक्ट है वो लॉ के अंडर आता है, उसके बाद में इसके साथ साथ में रूल्स आते हैं, उसके साथ साथ में नोटिफिकेशंस आते हैं, उसके साथ साथ में सर्कुलर्स आते हैं, उसके साथ साथ में केस लॉज आते हैं, और ये सब चीजों का जब हम कंबाइन स्टडी कर लेते हैं तो मैं बोलूंगा आपने लॉ पढ़ा है। आप जीएसटी में जीएसटी एक्ट ओनली नहीं पढ़ते, आप जीएसटी लॉ पढ़ते हैं। आप अगर जीएसटी का मटेरियल भी देखेंगे तो जीएसटी के मटेरियल में वहां कहीं पे भी जीएसटी लॉ नहीं बोला है, वहां सॉरी जीएसटी एक्ट नहीं बोला है, वहां पे आपका जो जीएसटी का लॉ बोला हुआ है कि आप जीएसटी लॉ पढ़ने वाले हैं। तो वहां पे भी आप देखेंगे तो वहां पे हर जगह इनडायरेक्ट टैक्स लॉज में बोला हुआ है कि गुड्स एंड सर्विस टैक्स है उसका लॉ पढ़ने वाले हैं।
तो आप ये बोलेंगे कि सर लॉ और एक्ट में क्या फर्क होता है? तो लॉ है ना वो एक वाइडर टर्म होता है, एक बड़ा टर्म होता है। उस लॉ के अंदर ही आपका एक्ट आता है, उस लॉ के अंदर ही रूल्स आते हैं, नोटिफिकेशन आते हैं, सर्कुलर आते हैं, केस लॉज आते हैं। ये सबका जब आप कंबाइंड स्टडी कर लेते हैं तो आप बोलेंगे आपने लॉ पढ़ा है, इनकम टैक्स लॉ पढ़ा है। अब आप बोलेंगे कि सर एक्ट क्या होता है? तो देखिए एक्ट क्या होता है ना, एक्ट जो है, एक्ट में इनकम टैक्स में हमको जो पढ़ना है ये एक्ट पढ़ना है जिसका नाम है इनकम टैक्स एक्ट 1961। ये इनकम टैक्स एक्ट 1961 पढ़ना है। तो इनकम टैक्स एक्ट है वो बेसिकली एक टीम का, you can say that the, ये पूरा जो है ये इंडियन क्रिकेट टीम है और एक्ट जो है वो उसका कैप्टन है। एक्ट जो है वो उसका कैप्टन है जो पूरे को लीड करता है। तो यहां पे इनकम टैक्स एक्ट 1961 है जो एक लीडर है, वो आपको पढ़ना पड़ेगा। तो income tax act 1961 is applicable to whole India including the Jammu and Kashmir. यहां जम्मू एंड कश्मीर पे भी इनकम टैक्स एक्ट लगता है, पूरे पे लगता है। तो इनकम टैक्स एक्ट है ना वो मेन लॉ है जो वो ये बताता है कि भैया किस पे टैक्स लगेगा, कितना टैक्स लगेगा, कैसे टैक्स लगेगा, आपका असेसमेंट कैसे होगा, वो जितने भी प्रोविजन है वो इनकम टैक्स एक्ट 1961 में दे रखे हैं। अब ये इनकम टैक्स एक्ट 1961 एप्लीकेबल कब से हुआ था पता है? ये एप्लीकेबल हुआ था फर्स्ट अप्रैल 1962 से। सो फर्स्ट अप्रैल 1962 से एप्लीकेबल हुआ था। ऐसा इसके लिए क्योंकि आप असेसमेंट ईयर वाइज देखते हैं, तो यहां पे जो असेसमेंट ईयर है वो असेसमेंट ईयर 62 एंड 63 से ये एप्लीकेबल हुआ था। इसके लिए मैं बोल रहा हूं फर्स्ट अप्रैल 1962 से एप्लीकेबल हुआ था ये वाला एक्ट। लेकिन सर एक बात बताइए, ये तो बात हो गई एक्ट की, लेकिन इसके साथ साथ में हमको और क्या पढ़ना पड़ेगा? इसके साथ साथ में हमको पढ़ना पड़ेगा income tax rules 1962। Income tax rules 1962, आपको इनकम टैक्स रूल्स 1962 पढ़ने पड़ेंगे। सर एक बात बताइए, ये रूल्स क्या होते हैं? तो रूल्स क्या होते हैं कि जो एक्ट को सपोर्ट करने के लिए, ये जो एक्ट है इसको सपोर्ट करने के लिए गवर्नमेंट जो है वो क्या बनाती है, रूल्स बनाती है। एक्ट को सपोर्ट करने के लिए, कैसे सपोर्ट करने के लिए? जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूं कि यहां इनकम टैक्स एक्ट में लिखा हुआ है कि अगर आपकी इनकम 2,50,000 मींस बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा है तो आपको अपना इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करना पड़ेगा इन द प्रिस्क्राइब्ड फॉर्म। लेकिन सर प्रिस्क्राइब फॉर्म कहां फॉर्म दे रखे हैं? ये फॉर्म दे रखे हैं इनकम टैक्स रूल्स में, इनकम टैक्स रूल्स में दे रखे हैं। आपने बहुत बार ऐसा सुना होगा कि आपको डेप्रीशिएशन, आप जब ऑफिस में काम करते हैं तो आपने डेप्रीशिएशन सुना होगा, और आपको पता है कंप्यूटर पे डेप्रीशिएशन कितना मिलता है? 40% मिलता है। कंप्यूटर पे डेप्रीशिएशन 40% मिलता है, प्लांट एंड मशीनरी पे डेप्रीशिएशन 15% मिलता है, बिल्डिंग पे डेप्रीशिएशन 10% मिलता है। ये कहां लिखा हुआ है? कहां लिखा हुआ है 15%, 10%, 40%? आप बोलोगे सेक्शन 32 में लिखा हुआ है। क्या ये सेक्शन 32 में लिखा हुआ है? अगर आप सेक्शन 32 को जाके देखें तो क्या ये सेक्शन 32 में ऐसा लिखा हुआ है? चलिए हम आपको सेक्शन 32 दिखाई देते हैं। तो हम आपको सेक्शन 32 इनकम टैक्स की मैं वेबसाइट पे गया और इनकम टैक्स की वेबसाइट पे जाने के बाद इनकम टैक्स की जो वेबसाइट है वो इनकम टैक्स की मैं वेबसाइट पे गया और इनकम टैक्स की वेबसाइट पे गया मैं एक्ट में।
और एक्ट में जाने के बाद income tax act 1961 amended by the finance act 2022, मैं क्या करता हूं, सेक्शन 32 टाइप करता हूं। तो मैं 32 टाइप करता हूं, यहां पे डेप्रीशिएशन दे रखा है। यहां पे एक बात समझिए, यहां कहीं पे भी पूरी सेक्शन को आप रीड कर लेंगे, कहीं पे रेट्स के बारे में दे ही नहीं रखा। यहां पे तो क्या दे रखा है पता है, अगर आप पढ़ेंगे in respect of the depreciation, building machinery, plant and furniture, tangible assets करके, ठीक है, नो how, patent, copyright वगैरह आपके इंटेंजिबल असेट। आगे क्या दे रखा है, ओन होनली और partly by assessee and use for the purpose of business और पर्पस बिजनेस और profession, the following deduction shall be allowed. उसमें से आपको डिडक्शन है वो डिडक्शन अलाउ होगा। अब अलाउ कितना होगा करके यहाँ पे इन्होंने दे रखा है करके, ठीक है, यहाँ पे उन्होंने दे रखा है, यहाँ पे वर्ड यूज किया है प्रिस्क्राइब। यहां पे देखिए वर्ड यूज किया है प्रिस्क्राइब के अगर आपका प्रिस्क्राइब, अब आप प्रिस्क्राइब कहां करते हैं, ये रूल्स में करते हैं। ये प्रिस्क्राइब कहां करते हैं, रूल्स में करते हैं। अब आप अगर रूल में जाके देखोगे तो वहां लिखा हुआ है कि कंप्यूटर पे डेप्रीशिएशन की रेट आपका 40% है या प्लांट एंड मशीनरी पे डेप्रीशिएशन की रेट आपके 15% है। So that is prescribe in the rules, आपके रूल्स में प्रिस्क्राइब कर रखे हैं करके, ठीक है। चलिए अब एक और चीज समझना, सीएमए वालों के लिए खासकर मैं बोल रहा हूं, आपका जो आईसीएमआई का जो नया वाला मटेरियल है ना वो आप फॉलो कर सकते हैं, बहुत बढ़िया मटेरियल है। ये पुराना वाला नहीं, जो आईसीएमआई का जो नया वाला मटेरियल है करके, ठीक है, जो नया वाला मटेरियल है जो आपकी वेबसाइट पे दे रखा है, जो सीएमए वाले स्टूडेंट है उनके लिए मैं बोल रहा हूं, आपका नया मटेरियल अपडेटेड है for the May sorry June and December 2023। तो आप नया वाला मटेरियल से सिर्फ क्वेश्चन देख सकते हैं, बाकी थियरी पढ़ने की जरूरत नहीं। थियरी मैं आपको यहाँ पे सब पढ़ाऊंगा। कुछ क्वेश्चन सीएमए वाले स्टूडेंट देखना चाहे तो आप आई, उस आईसीएमआई के मटेरियल, उसको भी आईसीआई बोलते हैं आजकल, तो आईसीआई मटेरियल से आप देख सकते हैं करके, ठीक है। चलिए अब यहां पे हमको एक्ट समझ में आ गया सर, उसके साथ साथ में हमको रूल्स भी समझ में आ गया। सर एक बात बताइए, रूल्स क्या होता है? ऑब्वियसली एक्ट को सपोर्ट करने के लिए रूल्स होता है। जीएसटी में आपको पता रहेगा जीएसटी लगता है on the value of the goods. अब वैल्यूएशन कैसे करना है, तो वैल्यूएशन के लिए रूल्स बना रखे हैं जीएसटी में, तो सेम वैसा का वैसा। अब एक चीज समझना, एक कॉन्सेप्ट आता है नोटिफिकेशन और एक कॉन्सेप्ट आता है सर्कुलर। सर एक बात बताइए, सर्कुलर क्या होता है? सर्कुलर क्या होता है कि लॉ में अगर मान लो कोई भी चीज को क्लेरिफाई करना है, किसी प्रोविजन को क्लेरिफाई करना है, तो क्लेरिफिकेशन के लिए सीबीडीटी के पास ये पावर है कि सीबीडीटी सर्कुलर निकाल सकती है। अब आप बोलोगे सीबीडीटी क्या होता है, तो देखिए सबसे पहले मैं बताऊं, इन इंडिया में जो फाइनेंस मिनिस्ट्री होती है ना, उस फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर दो रेवेन्यू के बोर्ड है, one is the CBDT and one is your CBIC. जो सीबीआईसी है वो आपका जीएसटी, इनडायरेक्ट टैक्स, कस्टम वगैरह देखती है, और सीबीडीटी जो मैनेज करता है central board of direct tax है, ये आपका इनकम टैक्स मैनेज करता है। तो इनकम टैक्स का पूरा जो मैनेजमेंट का काम, एडमिनिस्ट्रेटर एडमिनिस्ट्रेशन का काम है, वो सीबीडीटी के पास है, central board of direct tax के पास। तो central board of direct tax क्या करता है कि अगर किसी भी प्रोविजन में कोई भी कंफ्यूजन है उसको क्लेरिफाई करने के लिए they have the power that they can issue the circular. Circulars क्या होते हैं पता है?
सर्कुलर है वो गाइडलाइंस होती है, you can say that some guidelines, कि अगर मान लो किसी भी सेक्शन में कोई डिस्प्यूट आए तो वो पहले ही गाइडलाइंस इशू कर देते हैं, दैट इज कॉल्ड सर्कुलर। अब एक चीज समझना, ये जो सर्कुलर होते हैं ना, ये सर्कुलर है वो डिपार्टमेंट पे बाइंडिंग होते हैं। मींस डिपार्टमेंट जो है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट उस पे बाइंडिंग होंगे, असेसी पे बाइंडिंग नहीं होंगे, असेसी या कोर्ट्स पे बाइंडिंग नहीं होते। अगर आपको लगता है आपके लिए फेवरेबल सर्कुलर है तो आप फॉलो करिए, बट अगर आपको लगता है आपके लिए फेवरेबल नहीं है तो आपको फॉलो करने की जरूरत नहीं है। It is not binding to you. It is binding to the department, answer is yes, it is binding to the department. Department को फॉलो करना ही पड़ेगा, डिपार्टमेंट ऐसे उससे हट नहीं सकता कि नहीं नहीं हम सर्कुलर फॉलो नहीं करेंगे। Department has to follow that, but assessee, there is no binding on the assessee. If it is favorable for you, then you can follow that, otherwise you can ignore that circular. Now what is the meaning of the notifications? चलो सर एक सर्कुलर का एग्जांपल बता दो वेबसाइट पे, तो मैं बताऊं, अपन बार बार इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की वेबसाइट है वो खोलते जाएंगे, अपना रेफरेंस पॉइंट रहेगा। बहुत बार अगर मुझे कोई ऐसी चीज बतानी रहेगी तो मैं इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की वेबसाइट पे आपको लेके जाऊंगा। यहां पे अगर मैं सर्कुलर का एग्जांपल देता हूं तो देखिए सर्कुलर में मैंने सर्कुलर पे क्लिक किया, यहां बहुत सारे सर्कुलर है। तो चलिए मैं जैसे एक सर्कुलर को यहां पे आपके सामने लेके आता हूं, ये वाला ले लीजिए, हाँ ये वाला एक सर्कुलर है, that is the circular number 18 2022 का। ये सर्कुलर किसने इशू किया हुआ है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर फाइनेंस मिनिस्ट्री आती है। फाइनेंस मिनिस्ट्री में डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू और डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के अंडर दो बोर्ड आते हैं, one is the CBDT and one is the CBDC. So ये central board of direct tax है। इन्होंने 13 सितंबर 2022 को एक सर्कुलर इशू किया था, that is the guidelines issue की। देखिए किसके लिए, Additional guidelines for the removal of difficulties under subsection 2 of section 194R of the Income Tax Act 1961. एक सेक्शन है 194R, बड़ी ही इंटरेस्टिंग सेक्शन है, जब अपन टीडीएस पढ़ेंगे तो आपको बहुत मजा आएगा ये सेक्शन पढ़ने में। और ये सेक्शन से रिलेटेड कुछ डिस्प्यूट्स थे, कुछ डाउट्स थे, तो उसको क्लेरिफाई करने के लिए उन्होंने गाइडलाइंस इशू की, that is called circular. This is called circular. ये सर्कुलर का आपके लिए मैंने एग्जांपल लिया कि ये तुम्हारा सर्कुलर है, जब किसी भी गाइडलाइंस इशू करना किसी भी चीज को क्लेरिफाई करने के लिए, दैट इज कॉल्ड सर्कुलर। लेकिन सर नोटिफिकेशन क्या होता है? तो देखिए नोटिफिकेशन क्या होता है ना, कि अगर मान लो किसी अमेंडमेंट का इफेक्ट देना है, किसी अमेंडमेंट का इफेक्ट देना है, तो उसके लिए वो क्या लेके आते हैं, नोटिफिकेशन लेके आते हैं। जैसे फॉर एन एग्जांपल मान लो आज जीएसटी की रेट है वो 18% है, बट उसके बाद में हुआ क्या कि फॉर एन एग्जांपल मान लो जीएसटी में लॉ में चेंज हुआ और उन्होंने बोला कि अभी जीएसटी की रेट 18 की जगह 20 हो जाएगी from the date as may be notified. आपने बहुत बार ये वर्ड सुना होगा as may be notified. So as may be notified का मतलब क्या होगा, जिस दिन नोटिफाई करेंगे, मतलब जिस दिन नोटिफिकेशन निकाल के लेके आएंगे उस दिन से ये जो रेट है वो आपका 18% की जगह कितना हो जाएगा, आपका 20% हो जाएगा। This is called your notification.
मींस किसी भी अमेंडमेंट का इफेक्ट देने के लिए या चीजों को अमेंड करने के लिए वो लोग क्या इशू करते हैं, नोटिफिकेशन इशू करते हैं। ये नोटिफिकेशन इशू करने का पावर किसके पास है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है as well as the CBDT के पास है। तो गवर्नमेंट या सीबीडीटी है वो नोटिफिकेशन इशू कर सकते हैं और notification is binding to the assessee as well as department. अगर कोई चीज नोटिफाई हो गई तो कोई चीज नोटिफिकेशन आ गया तो आप ऐसा नहीं बोल सकते नहीं नहीं मैं तो इसको फॉलो नहीं करूंगा, आप ऐसा नहीं बोल सकते। You have to follow the notification, आपको नोटिफिकेशन है उस नोटिफिकेशन को फॉलो करना पड़ेगा, you have to follow the notification करके, ठीक है। चलिए अब एक और चीज समझना आप लोग, अब एक और चीज समझना सर, ये केस लॉज क्या होते हैं मैं आपको बताऊं। हम इनकम टैक्स में काफी सारे केस लॉज पढ़ने वाले हैं। अब ये केस लॉज क्या होते हैं, क्योंकि हर चीज लॉ में लिखी नहीं जा सकती, हर चीज लॉ में लिखी लिखना इज वेरी डिफिकल्ट, क्योंकि बहुत सारे डिस्प्यूट्स हो सकते हैं, मतलब it is impossible to write everything in the law. So क्या होता है उसके बाद में डिस्प्यूट्स होते हैं और डिस्प्यूट को रिजॉल्व करते हैं, तो रिजॉल्व करने के बाद जो जजमेंट आता है उसको बोला जाता है केस लॉ। अब एक बात समझना, बहुत सारे जजमेंट आते हैं, जैसे फॉर एन एग्जाम्पल एक जजमेंट, जस्ट मैंने एग्जाम्पल ले रहा हूं, एस आर के वर्सेस सीआईटी, और यहां पे लिखा हुआ है 369 सीटीआर 58, उसके बाद दे रखा है बॉम्बे हाई कोर्ट, ऐसे जजमेंट लिखा हुआ है करके, ठीक है, ऐसे लिखा हुआ है, और उसके बाद एक ईयर लिखा हुआ है 2022। तो इसका मतलब क्या, इसको कैसे रीड करते हैं, तो मैं बताऊं, सबसे पहले जो पर्सन केस को फाइल करता है, मतलब जो पर्सन ने केस किया है उसका नाम हमेशा पहले आता है, दैट इज द एसआरके। यहां पे केस एसआरके ने किया है, किसके अगेंस्ट किया है, सीआईटी के अगेंस्ट। सीआईटी का मतलब होता है कमिश्नर ऑफ इनकम टैक्स। क्या होता है आगे जाके आएगा, कमिश्नर ऑफ इनकम टैक्स है वो आपका रेस्पोंडेंट है, पेटिशनर कौन है, एसआरके। एसआरके ने पिटीशन फाइल की है और किसके अगेंस्ट में, सीआईटी है, वो सेकंड पार्टी है। आगे दे रखा है 269 सीटीआर 58। एक बात बताओ ये क्या होता है ना, ये एक you can say that example के लिए एक बुकलेट होती है जिसमें ये रिकॉर्ड होते हैं केस, जितने भी केसेस है वो रिकॉर्ड कहां पे होते हैं, वो सीटीआर आईटीआर प्रैक्टिकल लाइफ में बोलते हैं कि सीटीआर आईटीआर ये एक रेफरेंस नंबर है। अगर आपको इस केस के बारे में ज्यादा ढूंढना है तो आप इसको सर्च करेंगे, तो इसको सर्च करेंगे तो आपको केस का पूरा डिटेल है वो मिल जाएगा। मींस कहां पे ये केस रिकॉर्डेड है। इन सिंपल वर्ड मैं बोल दूं कि ये कुल मिला के एक इंडेक्स है, ये इंडेक्स नंबर है कि ये केस कहां पे रिकॉर्डेड है। जैसे ही आप देखोगे उस पर जाके आपको मिल जाएगा इस केस के बारे में। और ये बॉम्बे हाईकोर्ट का जजमेंट है, 2022 का जजमेंट है। बहुत बार यहां पे आपको सुप्रीम कोर्ट लिखा हुआ मिलेगा। सुप्रीम कोर्ट का मतलब है अपनी एपेक्स कोर्ट। इंडिया में जो एपेक्स कोर्ट है इसको एपेक्स कोर्ट भी बोलते हैं बहुत बार, एपेक्स कोर्ट बोलो या सुप्रीम कोर्ट बोलो एक ही बात है। तो सुप्रीम कोर्ट जो है वो सुप्रीम कोर्ट, यहां पे कभी-कभी सुप्रीम कोर्ट लिखा होगा कुछ केसेस में, कुछ लिखा होगा हाई कोर्ट। अब मैंने क्या किया है, अगर आप बुकलेट को देखेंगे तो बुकलेट में मैंने आपके लिए बहुत ही प्यारी चीज की है। प्यारी चीज ये की है कि जो जो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है ना उसके लिए मैंने ऑरेंज स्ट्रिप यूज की है। जहां जहां पे आप जजमेंट देखेंगे इस बुक में, तो जहां जहां पे सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है यहां पे देखिए, जैसे ये केस लॉ है, अब यहां पे ये केस लॉ है Seshasayee steel private limited 2022 supreme court का जजमेंट है। तो जहां सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है वहां पे मैंने ये ऑरेंज स्ट्रिप यूज की है, that is the orange strip से आपको समझ में आएगा कि ये सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है करके, ठीक है। लेकिन जहां पे आपके हाई कोर्ट्स के जजमेंट होंगे वहां पे मैंने क्या किया, ऑरेंज स्ट्रिप यूज नहीं की है, मैंने उसकी जगह पे क्या किया है, ये ब्लू स्ट्रिप यूज की है। जैसे ये देखिए आदित्य कुमार जजोड़िया 2018 कलकत्ता हाई कोर्ट का जजमेंट है ये। तो जहां जहां हाई कोर्ट के जजमेंट होंगे वहां पे ये ब्लू स्ट्रिप यूज की है, और जहां जहां सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट होंगे वहां पे मैंने ऑरेंज स्ट्रिप यूज की है। उसके साथ साथ में मैंने इस बार एक बहुत अच्छी चीज की है कि जो जो कॉन्सेप्ट है उससे रिलेटेड कंपाइलर में क्वेश्चन कहां दे रखा है, तो मैंने उसके लिए बहुत बढ़िया चीज की है कि जैसे ही आप कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे उसी के पास में आपको मिल जाएगा रेफर कंपाइलर क्वेश्चन नंबर 2। तो इस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड आपका जो क्वेश्चन नंबर 2 है वो आपको देखना है। उसके बाद जैसे मान लो ये आपका कॉन्सेप्ट कंप्लीट हुआ, इस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड आपको कंपाइलर का क्वेश्चन नंबर 5 है वो आप देखिए तो आपको वहां पे समझ मिलेगा करके, ठीक है। उसके बाद में ये देखो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया बालकृष्णा, तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है, तो यहाँ पे आपका जो ऑरेंज स्ट्रिप है वो मैंने यहाँ पे यूज किया है। और यहाँ पे जैसे ये क्वेश्चन आया तो क्वेश्चन नंबर 3 और 21 दो क्वेश्चन है जो इस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड है। आप देखिए बहुत मेहनत की है इस बार, बहुत मेहनत की है इस बार करके, ठीक है, बहुत मेहनत की है इस बार in this particular like book के लिए करके, ठीक है। चलिए अब एक चीज समझना, तो आपको जो मैंने बताया that is related to the circular notification, आपका एक्ट और रूल्स क्या होता है और केस लॉ कैसे होता है। अब एक चीज समझना, आपको क्या क्या पढ़ना पड़ेगा। तो आपके एग्जाम के लिए मैं बता दूं आपको जो चीजें पढ़नी है, one is the income tax act 1961 है वो आपको पढ़ना है। उसके बाद आपको इनकम टैक्स रूल्स 1962 है वो पढ़ना है, और उसके साथ साथ में आपको पढ़ना है finance act, finance act 2022, that is applicable for your examination. जो फाइनेंस एक्ट 2022 है that is applicable for your examination. अब आप बोलोगे फाइनेंस एक्ट क्या होता है? देखिए इनकम टैक्स एक्ट जो है, जो मैं यहां पे लिख रहा हूं, whatever I am writing here, there is no need to note down. आप इसको नोट डाउन कहीं पे कुछ भी नहीं करना है। आपको फास्ट ट्रैक बैच में एक चीज फॉलो करनी है, क्या? आप है ना एक स्टिकी नोट्स लेके आएंगे कल, स्टिकी नोट्स जो होते हैं ना, जो येलो कलर वाले, वो येलो कलर के नोट्स लेके आएंगे जहां मैं पढ़ा रहा हूं, और अगर आपको कहीं लग जाए कि ये मुझे लिखना चाहिए तो आप उसको लिख के और वहीं पे आप अपनी बुक में जहां वो कॉन्सेप्ट दे रहा है उसके पास में चिपका दीजिए।
अदरवाइज आपको नोटबुक मेंटेन करने की जरूरत नहीं, there is no need to maintain any notebook. जो मैं यहां पे लिख रहा हूं क्लास नोट्स, ये आपको मिल जाएगा। जैसे ही आपका लेक्चर खत्म होगा उसके बाद आपको 24 आवर्स के अंदर अंदर आपकी ड्राइव पे अपलोड हो जाएगा। वहां पे आप देख सकते हैं क्लास नोट्स करके एक फोल्डर रहेगा और क्लास नोट्स में आपको जो मैं यहां पे लिख रहा हूं वहां पे आपको मिल जाएगा। But what you have to follow, compact compiler साथ में है, उसके साथ में आपको एक स्टिकी नोट्स है वो परचेज करने हैं। स्टिकी नोट्स आप चिपकाते जाइए, जहां जहां आपको कुछ लिखना है वहां पे आप उस स्टिकी नोट्स को चिपका लीजिए और जैसे ही वो चिपकाया हुआ आप देखेंगे करके, ठीक है, तो उसके बाद में आपको सब चीजें है वो याद आ जाएगी और वहां चिपका दीजिए जो आपको लगता है लिखना है वो करके, ठीक है। चलिए अब हुआ क्या कि सर एक बात बताइए, ये इनकम टैक्स एक्ट 1961 है, ये इनकम टैक्स एक्ट 1961 तो 1961 में ये इनकम टैक्स एक्ट बन चुका था, लेकिन हर साल क्या होता है उसमें कुछ ना कुछ अमेंडमेंट्स होते हैं। क्योंकि एक बात बताइए, उस टाइम जो लॉ बना होगा उस टाइम पे कि इंडिया की सिचुएशन अलग रहेगी, आज की डेट में इंडिया की सिचुएशन अलग है। तो सर एक बात बताइए, ये जो एक्ट है इनकम टैक्स एक्ट 1961, इसमें अमेंडमेंट कैसे होते हैं? तो उसमें अमेंडमेंट होते हैं हर साल फाइनेंस एक्ट के थ्रू, फाइनेंस एक्ट के थ्रू है वो अमेंडमेंट्स होते हैं। अब आप बोलेंगे ये फाइनेंस एक्ट कैसे बनता है, तो देखिए आपको जैसा कि पता है हर साल एक बजट आता है, हर साल एक बजट आता है, और ये बजट कौन लेके आता है? हाँ, बुक नॉट रिसीव्ड मिल जाएगा, डोंट वरी अबाउट दैट, ठीक है, दो तीन दिन चार दिन दे दो मुझे, मिल जाएगा। तो देखिए ये बजट है, ये बजट कौन लेके आता है? तो आपको पता रहेगा इंडिया का फाइनेंस मिनिस्टर जो है, अभी हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी है। तो निर्मला सीतारमन जी ये बजट लेके आती है और बजट प्रेजेंट होता है on the first Feb of every year. तो फर्स्ट फेब 2022 को आपका यहां पे बजट प्रेजेंट हुआ था। उस बजट में एक पार्ट होता है, उस पार्ट को बोला जाता है फाइनेंस बिल 2022। सो फाइनेंस बिल है, वो finance bill is presented by Nirmala Sitharaman ji on the first Feb 2022 को ये फाइनेंस बिल प्रेजेंट हुआ था। कहां पे? आपके पार्लियामेंट में। अब एक बात समझना, ये फाइनेंस बिल जैसे ही आपका प्रेजेंट हो जाता है उसके बाद में क्या होता है, कुछ टाइम के बाद में वहां पे एक डिस्कशन सेशन होता है पार्लियामेंट में, Lok Sabha, Rajya Sabha, Lok Sabha and Rajya Sabha. So Lok Sabha is a lower house, Rajya Sabha is a upper house. वहां पे क्या होता है, उस पे एक डिस्कशन होता है और डिस्कशन होने के बाद ये जो फाइनेंस बिल है ये दोनों हाउसेस से पास करा दिया जाता है और ये पास कराने के बाद, ये पास कराने के बाद अपने प्रेसिडेंट के पास में जाता है और जिस दिन यहां प्रेसिडेंट उस पर साइन कर देते हैं, जिस दिन प्रेसिडेंट उस पर साइन कर देते हैं उस दिन ये फाइनेंस एक्ट बन जाता है।
फाइनेंस एक्ट 2022 बन गया जिस दिन प्रेसिडेंट ने साइन किया, और उस टाइम पे हमारे प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी हुआ करते थे, तो उन्होंने जिस दिन साइन किया, सर कौन सी डेट को साइन किया था, तो मैं बताऊं उन्होंने साइन किया था थर्टीएथ मार्च 2022 को। इस दिन उन्होंने उसको साइन किया बिल को, और बिल को जिस दिन उन्होंने साइन कर दिया उस दिन से वो आपका क्या बन गया, फाइनेंस एक्ट बन गया। तो finance bill 2022 presented by Nirmala Sitharaman ji on the 1st Feb 2022, but it became the Finance Act on the 30th March 2022 when our president signed that particular bill. और इस दिन ये फाइनेंस एक्ट 2022 आपका बन जाता है करके, ठीक है। चलिए अब आप मुझे पूछेंगे कि सर एक बात बताइए, फाइनेंस एक्ट में क्या होता है? तो फाइनेंस एक्ट में क्या होता है, जितने भी आपके डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्सेस वाले जो लॉ है उसमें जितने अमेंडमेंट्स होते हैं वो अमेंडमेंट्स आपके फाइनेंस एक्ट के थ्रू होते हैं। और फाइनेंस एक्ट, जैसे मान लो किसी सेक्शन को चेंज करना है तो सेक्शन को चेंज किसके थ्रू किया जाता है, फाइनेंस एक्ट के थ्रू किया जाता है। फाइनेंस एक्ट में लिखा जाता है कि इनकम टैक्स एक्ट की ये सेक्शन डिलीट कर देनी है या ये सेक्शन में ये अमेंडमेंट करना है। तो एवरी ईयर आपका बजट आता है, एवरी ईयर फाइनेंस बिल आता है, और वो फाइनेंस बिल है वो फिर आपका फाइनेंस एक्ट में बदल जाता है और फाइनेंस एक्ट के थ्रू आपका इनकम टैक्स एक्ट है वो आपका चेंज होता है। अब एक चीज समझना सर, एक बात बताइए, बजट फर्स्ट फेब को आता है, क्या एक ही बजट आता है हर साल? Answer is yes, every year there will be one budget. लेकिन guys there is a one exception, that exception is a election year. ध्यान रखना, जिस ईयर में आपके इलेक्शन है ना उस ईयर में दो बजट आते हैं। जिस ईयर में इलेक्शन है उस ईयर में दो बजट आते हैं। एक तो आपका बजट आएगा फर्स्ट फेब को, जैसे लास्ट इलेक्शन हुआ था इन द 2019, सो फर्स्ट फेब 2019 को एक तो आपका बजट आया था, और उस टाइम पे that time our finance minister name is a Piyush Goyal ji, उस टाइम पे फाइनेंस मिनिस्टर थे, पीयूष गोयल जी थे। वो पीयूष गोयल जी जो है वो उस टाइम पे फाइनेंस मिनिस्टर थे जो फर्स्ट फेब 2019 को आया था। अब एक बात समझना, वो जो बजट आया था उसकी वजह से जो एक्ट बना उस एक्ट का नाम है that is the finance act number one, number one, finance act number one 2019। And बेटा फिर इलेक्शन हुआ, क्योंकि इलेक्शन वाले ईयर में क्या होता है, budget is always for the future year, budget is always for the future period ना, it is always for the future period. So यहां पे एक बात समझिए, यहां पे 2019 में इलेक्शन था और इलेक्शन वाले ईयर में क्या होता है ना कि पहले जो बजट आता है उसको बोला जाता है इंटरिम बजट। ये बेसिकली आपका एक इंटरिम बजट था, that was not a final budget और you can not a full fledged budget, it was a interim budget. तो जस्ट इंटरिम बजट उन्होंने लेके आए और इंटरिम बजट में उन्होंने क्या किया, कुछ कुछ बेनिफिट्स दिए लोगों को।
बेनिफिट्स क्या क्या दिए अभी मैं आपको बताना नहीं चाहूंगा, बट इलेक्शन ईयर में क्या होता है, जो इंटरिम बजट आता है उसमें कुछ बेनिफिट्स वगैरह है वो लोग को, को देते हैं करके, ठीक है। तो ये वाला जो इंटरिम बजट आता है उसके बाद में इलेक्शन होते हैं, इलेक्शन के बाद में न्यू गवर्नमेंट फॉर्म होती है और न्यू गवर्नमेंट फॉर्म हुई, वो बीजेपी की गवर्नमेंट कंटिन्यू की, उन्होंने जुलाई में वापस बजट लेके आए, जुलाई 2019 में वापस बजट लेके आए और उसकी वजह से जो दूसरा फाइनेंस बिल आया उसकी वजह से उस साल में आपका फाइनेंस एक्ट 2019 का जो नंबर 2 एक्ट और बना, फाइनेंस एक्ट नंबर 2 2019। तो आपका फाइनेंस एक्ट उस साल में दो बने थे, वन वाज अर्लियर वाला और उसके बाद दूसरा वाला। तो हम, हम बहुत बार आप सुनोगे देखोगे कहीं पे तो ऐसा लिखा होगा it is amended by finance act number 1 2019 and number 2 2019। So number 1 का मतलब है जो पहला वाला जो पीयूष गोयल जी लेके आए थे बजट, और उसके बाद दूसरा वाला जो निर्मला सीतारमण जी इलेक्शन के बाद में लेके आई। तो ये सिर्फ इलेक्शन वाले ईयर में होता है, बाकी ईयर में ऐसा नहीं होता। तो ओनली इलेक्शन वाले ईयर में होता है, बाकी ईयर में ऐसा नहीं होता है। बाकी वाले ईयर में आपका नॉर्मली एक ही बजट आता है, ऑब्वियसली आपका एक ही बजट आता है, बट इलेक्शन वाले ईयर में आपके दो बजट आते हैं करके, ठीक है। चलिए अब एक और चीज समझना आप लोग। सर एक बात बताइए, हम इनकम टैक्स में बहुत सारी जगह सेक्शन पढ़ने वाले हैं, तो इस सेक्शन को रीड कैसे करेंगे? जैसे सेक्शन 12 3 5 ए, इसको कैसे रीड करेंगे? इसको किसी को आपको फोन पे बताना है कि hey listen, you want to communicate this section to other person on the phone, how you will communicate, how you will tell, how you will communicate, बताइए कैसे इसको कम्युनिकेट करेंगे? Section 12 subsection 3, hmm how you will communicate? Section कौन सा है, सब सेक्शन कौन सा है? हाँ चलिए, तो इसको कम्युनिकेट कैसे करेंगे आप लोग? तो सबसे पहले जो लिखा होता है दैट इज कॉल्ड सेक्शन, इसके बाद इसको आप बोलेंगे सब सेक्शन, इसके बाद इसको आप बोलेंगे क्लॉज, और इसके बाद इसको आप बोलेंगे सब क्लॉज। तो section, sub section, clause and sub clause, क्या बोलेंगे? Section, sub section, clause and sub clause. तो section 12, sub section 3, clause number 5 and sub clause A. Section 12, sub section 3, clause number 5 and sub clause A, ऐसे आप इसको प्रोनाउंस करेंगे, ऐसे आप इसको कम्युनिकेट करेंगे, ऐसे आप इसको रीड करेंगे। लेकिन गाइस एक बात बताइए, जैसे एक जगह लिखा हुआ है सेक्शन 2 और ब्रैकेट में लिखा हुआ है 10, इसको आप कैसे रीड करेंगे? सेक्शन 2 फिर लिखा हुआ है आपका 10, इसको कैसे रीड करेंगे? सेक्शन 2 सब सेक्शन 10 या क्लॉज 10? सेक्शन 2 सब सेक्शन 10 या क्लॉज 10?
सब सेक्शन 10 या क्लॉज 10? हाँ भाई, कुछ लोग बोल रहे हैं सब सेक्शन, कुछ लोग बोल रहे हैं clause. Right answer is here, इसको अपन बोलते हैं क्लॉज, इसको हम बोलते हैं क्लॉज। सेक्शन 2 के साथ में जो लिखा हुआ है उसको बोलते हैं क्लॉज, और बाकी सेक्शन के साथ में जो लिखा हुआ है उसको बोलते हैं सब सेक्शन। सेक्शन 2 के साथ में जो लिखा हुआ है उसको बोलते हैं क्लॉज। ऐसा कैसे? तो देखिए होता क्या है बेसिकली, देखिए जैसे ये जो है ना सेक्शन 12, उसके पास में लिखा हुआ है सबसेक्शन 3, 4, 5, 6, 7, ये सब जो है इनको बोलेंगे सबसेक्शन। सबसेक्शन कब बोलने का कि जब अगर ये वाला जो है इसके ऊपर मान लो 2 भी है, इसके ऊपर 1 भी है, तो 12 1, 12 2, 12 3, 12 4, 12 5, 12 6, 12 7, और अगर ये आपस में एक दूसरे से लिंकेज है, means there is a linkage, then यहां पे बोला जाता है सबसेक्शन। जहां पे लिंकेज है वहां पे बोला जाता है सबसेक्शन सिद्धांत। और जहां पे कोई एक ऐसी लिस्ट दे रखी है जिसमें आपस में कोई लिंकेज है ही नहीं, आपस में देयर इज अ लिस्ट, मान लो सपोज फॉर एन एग्जांपल यहां 214 दे रखा है कैपिटल असेट का डेफिनेशन, उसके बाद 247 दे रखा है ट्रांसफर का डेफिनेशन, उसके बाद सपोज 210 है वो कोई डेफिनेशन दे रखा है, 211 दे रखा है वो डेफिनेशन दे रखा है मान लो स्लम सेल का। तो यहां पे जो है ना इनका आपस में एक दूसरे से लिंकेज नहीं है, यहां पे लिंकेज नहीं है, तो इसको हम बोलते हैं क्लॉज, इसको हम बोलते हैं क्लॉज। लेकिन अगर आपस में लिंकेज है तो उसको बोला जाता है सबसेक्शन। तो इनकम टैक्स में जो सेक्शन 2 है, 2 के साथ में जो भी लिखा होगा उसको आप हमेशा क्लॉज बोलेंगे। अगर आप बोलेंगे सर 214 ऐसा है लिखा हुआ है तो, तो सेक्शन 2 क्लॉज नंबर 14 सब क्लॉज ए ऐसा बोलेंगे इसको। 2 is a section, clause number 14 and sub clause A है, वैसा आप इसको रीड करेंगे, वैसा आप बोलेंगे। जहां पे आपस में इनका इंटरलिंकेज नहीं है तो उसको हम क्या बोलेंगे, क्लॉज बोलेंगे। एक चीज ध्यान रखना आप यहां पे, हम इनकम टैक्स में सर कैसे ऐसे याद रखेंगे कि कहां कहां क्लॉज है, कहां कहां सब सेक्शन है, तो एक चीज ध्यान रखना, मैं आपको पहले ही बता दूं। एक तो आपकी सेक्शन नंबर जो 2 है उसमें जो लिखा हुआ है वहां पे आप क्लॉज बोलना है। दूसरा एक सेक्शन नंबर 10 हम पढ़ेंगे, 10 is related to the exempt income.
जैसा कि आपको पता है कि 10 जो है वो एग्जेम्प्ट इनकम से रिलेटेड है और 10 में क्या दे रखा है कि 10 की सबसेक्शन 1 है वो एग्रीकल्चर इनकम को एग्जेम्प्ट करती है। अब एक बात समझना, 10 10 है वो ग्रेचुइटी का एग्जेम्पशन देता है, 10 10 ए जो है वो पेंशन का एग्जेम्पशन देता है, 10 10 डबल ए है वो आपका लीव सैलरी का एग्जेम्पशन देता है। तो ये जो एग्जेम्पशन एक दूसरे से लिंकेज नहीं है, there is a list given and there is no linkage with each other, कोई लिंकेज नहीं है ना। एक बात बताओ, एग्रीकल्चर इनकम एग्जेम्प्ट है अपने आप में, ठीक है, उसके बाद में ग्रेचुइटी का इनकम एग्जेम्प्ट है अपने आप में, उसमें ठीक है, आपस में उनका लिंकेज नहीं दिखता ना आपको, there is no linkage at all, that's why they use the word clause. तो सेक्शन 10 में भी अपन जो यूज करेंगे वो क्लॉज वर्ड यूज करेंगे। एज वेल एज एक सेक्शन 47 होती है जो अपन कैपिटल गेन में पढ़ेंगे, वहां पे भी आप लोग जो है वो क्लॉज वर्ड यूज करेंगे। तो ये तीन जगह मैंने बताई, सेक्शन 2 के साथ में, सेक्शन 10 के साथ में और सेक्शन 47 के साथ में। ये तीन जगह ऐसी है जहां पे आपको क्लॉज वर्ड यूज करना है, बाकी सब जगह आप सब सेक्शन वर्ड यूज करेंगे, बाकी सब जगह आप सब सेक्शन वर्ड यूज करेंगे। बट यहां पे जो है वो आपका जो अब बाकी जगह, मतलब यहां पे तीन जगह ऐसी है, 2 है, 10 एंड 47 है, वहां पे पास में जो भी लिखा होगा उसके लिए क्लॉज होता है, बाकी सब जगह सब सेक्शन होती है। क्या एग्जाम में हमको सेक्शंस लिखनी चाहिए क्या? देखो फाइनल लेवल पे तो कुछ सेक्शन लिखनी चाहिए। मैं बताऊं, इंटरमीडिएट में नो डाउट बच्चों को अगर सेक्शन याद भी नहीं है तो चलता है, कॉन्सेप्ट याद होना चाहिए। बट अगर आप फाइनल वाले स्टूडेंट है तो ऑब्वियसली आपको सेक्शन लिखनी चाहिए, और सेक्शन लिख के और ढंग से अगर आपको पढ़ोगे तो आपको याद हो जाएगी। जब आप 2-3 बार रिवीजन करते हैं तो बहुत सारी सेक्शन आपको याद हो जाएगी, और अपन क्लास में भी जब पढ़ेंगे तो उस हिसाब से पढ़ेंगे कि आपको सेक्शन है वो क्लियरली दिमाग में बैठ जाए करके, ठीक है। चलिए अब हम जो है वो पढ़ेंगे इनकम टैक्स। अब एक बात समझना, इंटरमीडिएट में आपने पढ़ा हुआ है कि इंटरमीडिएट में आपने पढ़ा हुआ है, दो वर्ड आएंगे बार बार, एक तो होता है तुम्हारा पर्सन और एक होता है असेसी। अब एक बात समझना, ये पर्सन क्या होता है, असेसी क्या होता है। तो पर्सन वही वाले जो आपने इंटरमीडिएट में पढ़ रखे, कौन कौन से, एक तो पर्सन होता है इंडिविजुअल, सो इंडिविजुअल है वो पर्सन है, answer is yes, individual is a natural person, means a human being करके, दैट इज द इंडिविजुअल. आप इंडिविजुअल हो, मैं इंडिविजुअल हूं, आपके पेरेंट्स इंडिविजुअल में आते हैं, तो इंडिविजुअल पर्सन उसको अपन बोलेंगे, तो इंडिविजुअल पर्सन की कैटेगरी में आता है। उसके बाद में दूसरा जो आपका एचयूएफ होता है, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली। तो हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली क्या ये भी पर्सन की डेफिनेशन में आता है? Answer is yes, HUF is included in the person. अब एचयूएफ का मतलब होता क्या है मैं बता दूं, इनकम टैक्स लॉ में एचयूएफ के बारे में कुछ बोला हुआ नहीं है। एचयूएफ का मतलब क्या है? इनकम टैक्स एक्ट में यही है कि जो हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली जो हिंदू लॉ के हिसाब से है, हिंदू लॉ के हिसाब से है, और वो अगर एचयूएफ है तो वो यहां पे एक सेपरेट पर्सन माना जाएगा, और वो सेपरेट जो है वो पर्सन माना जाएगा, उसके लिए सेपरेट है वो आईटीआर फाइल होगा, सेपरेट उसके लिए पेन नंबर होगा। तो एचयूएफ एक सेपरेट पर्सन माना जाता है हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली।
क्वेश्चन ये आता है हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली कौन बना सकता है? तो भैया हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली जो हिंदू फैमिलीज है वो हिंदू फैमिलीज एचयूएफ है वो कॉन्स्टिट्यूट कर सकती है। अब एक चीज समझना, एचयूएफ जो होता है ना वो एचयूएफ में जो भी मेंबर होते हैं और उसके साथ साथ में को पार्टनर्स होते हैं। कोई कोई लोग को पार्टनर्स होते हैं, कोई कोई मेंबर होते हैं। मतलब को पार्टनर जो होते हैं और मेंबर होते हैं, मेंबर मतलब जो एचयूएफ के मेंबर है उसके साथ साथ को पार्टनर। को पार्टनर किसको बोला जाता है कि जो फैमिली की प्रॉपर्टी के बंटवारे का हक रखता है, जो फैमिली की प्रॉपर्टी है उसके जो बंटवारे का हक रखता है उसको बोला जाता है coparcener. Means any person is having the right of partition of HUF, that person is called the coparceners. अब एक बात समझना, क्वेश्चन ही आता है कि जो लड़की होती है मींस फीमेल, वो क्या उनके पेरेंट्स के एचयूएफ में को पार्टनर रहेगी? Answer is yes. Hindu law में 2005 के आसपास एक ऐसा जजमेंट आया था, उसमें बोला था कि जितना फैमिली की प्रॉपर्टी में जितना लड़के का हक है उतना का उतना लड़की का भी हक है। तो आपने देखा होगा आजकल ये ऐसा होता है कि बहुत बार पेरेंट्स की जो प्रॉपर्टी होती है उसमें लड़की को अगर नहीं बांटते, लड़की को नहीं देते, तो उससे पहले ही आजकल ये लोग क्या करते हैं, पहले ही उससे एक अंडरटेकिंग साइन करा लेते हैं कि अब चलो कोई बात नहीं, मैं मेरी प्रॉपर्टी है मेरे भाई को ट्रांसफर कर लेती हूँ। बट अगर लड़कियां चाहे तो अपने पेरेंट की प्रॉपर्टी में हक रख सकती है इन एचयूएफ। अब एक चीज समझना सर, एचयूएफ जो होता है ना, अब एचयूएफ भाई मैं जो आप अभी बोल रहा हूं दो तीन minute, that is not relevant for your examination. HUF में जो प्रॉपर्टीज होती है वो हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली की प्रॉपर्टी होती है। अब एचयूएफ से रिलेटेड क्या क्या प्रोविजंस है इनकम टैक्स में वो अपन आगे जाके एक जगह पढ़ेंगे। बट एक चीज समझना, जो एचयूएफ रहता है वो एचयूएफ में there are two type of the, like you can say that school of Hindu law, there are two school of Hindu law. एक आपने नाम सुना होगा दया भागा और एक आपने नाम सुना होगा मिताक्षरा स्कूल ऑफ लॉ। अब ये दया भागा स्कूल ऑफ लॉ क्या होता है, मिताक्षरा स्कूल ऑफ लॉ क्या होता है? तो दया भागा स्कूल ऑफ लॉ है ना, वो सिर्फ वेस्ट बंगाल और आसाम में लगता है, आसाम एंड वेस्ट बंगाल में लगता है, उसको बोला जाता है Dayabhaga school of law. Dayabhaga school of law में क्या होता है कि अगर मान लो कोई पेरेंटल प्रॉपर्टी है, पेरेंटल प्रॉपर्टी है, तो उसमें जैसे ही बच्चे का जन्म होता है उस पेरेंटल प्रॉपर्टी में उसका राइट नहीं है, जन्म से राइट नहीं है, जैसे ही बर्थ हो गया, बर्थ होते ही उसका राइट नहीं है, जब तक कि उसके जो एल्डर है वो एल्डर जिंदा है। मीन्स अगर मान लो मैं बता दूं कि अगर मान लो किसी के पापा जिंदा है तो उसके बेटे का हक या बेटी का हक प्रॉपर्टी में नहीं है, या आसाम में लगता है as well as the West Bengal में लगता है, उनकी डेथ के बाद ही उनका हक आता है। उनका हक मीन्स उनका जो राइट है वो आफ्टर डेथ ओनली आता है। लेकिन एक मिताक्षरा स्कूल ऑफ लॉ है जो पूरे इंडिया में लगता है other than West Bengal and Assam. और मिताक्षरा स्कूल ऑफ लॉ क्या बोलता है कि अगर कोई भी फैमिली है और उसमें किसी बच्चे का जन्म होता है बच्चे का जो जन्म होता है वो बच्चे का जन्म होते ही उसकी पेरेंटल प्रॉपर्टी में उसका हक आ जाता है। That is called your Mitakshara school of law. अगर बच्चे का जन्म हुआ, जैसे मान लो मेरा बच्चे का जन्म हुआ, तो जन्म होते ही मेरी जो पेरेंटल प्रॉपर्टी रहेगी उसमें उसका हक है, मींस वो बंदे का उसमें हक है, ये जन्म से, बर्थ से उसका राइट आ जाता है। जैसे फॉर एन एग्जांपल मुकेश अंबानी का जो लड़का है उसका लड़का हुआ, तो मुकेश अंबानी के घर में लड़के का लड़का हुआ तो उसका जो लड़के का हक है, मींस उसका राइट है, उसकी पेरेंटल प्रॉपर्टी में आ जाता है। That is called Mitakshara school of law. तो Mitakshara school of law and Dayabhaga school of law. Dayabhaga school of law is applicable to the West Bengal and Assam and Mitakshara school of law is applicable to the all India except West Bengal and Assam. चलिए, तो एचयूएफ जो है वो आपको यहां पे इतना ध्यान रखना है कि HUF is a separate person in the income tax act. अब एक चीज समझना, हिंदू फैमिलीज एचयूएफ बना सकती है, आंसर इज यस। लेकिन क्या जैन फैमिली एचयूएफ बना सकती है? Answer is yes. Jain family बना सकती है, as well as the Punjabi जो सिख फैमिलीज है वो भी एचयूएफ बना सकती है। तो सिख फैमिलीज एचयूएफ बना सकती है, जैन फैमिलीज एचयूएफ बना सकती है, हिंदू फैमिलीज एचयूएफ नहीं एचयूएफ बना सकती है। लेकिन एक चीज ध्यान रखना, मुस्लिम है या कैथलिक है करके, ठीक है, या फिर पारसी है, वो लोग एचयूएफ नहीं बना सकते। तो मुस्लिम है, कैथलिक है एंड पारसी है, वो लोग एचयूएफ नहीं बना सकते। बट बाकी जो है एचयूएफ में आपके हिंदू लोग हैं जिनका रिलीजन है वो हिंदू है, या जैन है या सिख है, ये लोग एचयूएफ बना सकते हैं। प्रैक्टिकल लाइफ में एचयूएफ का क्या इंपॉर्टेंस है तो मैं बता दूं, प्रैक्टिकल लाइफ में तो क्या होता है, प्रैक्टिकल लाइफ में तो क्या होता है ना कि एचयूएफ क्यों बनाया जाता है, कुछ सिर्फ बेसिक एग्जेम्पशन का बेनिफिट लेने के लिए, कि एचयूएफ की इनकम थोड़ी डाइवर्ट कर लो और बेसिक एग्जेम्पशन का बेनिफिट ले लो। आपके ऑफिस में भी ऐसे बहुत सारे क्लाइंट आते होंगे जो आपको बोलते होंगे एचयूएफ बना लो हमारा करके, ठीक है। तो हमारे ऑफिस में भी पहले मैं प्रैक्टिस करता था तो उस टाइम आते थे कि हमारा एचयूएफ बना दो, तो मैं बोलता था एचयूएफ तुम बना के लाओ, हम उसका रिटर्न फाइल करेंगे, उसका पैन कार्ड बनाएंगे करके, ठीक है। बाकी एचयूएफ बनाना तो तुम ही को है, खुद ही एचयूएफ बना के लेकर, हम कैसे एचयूएफ तुम्हारा बना लेंगे, तुम एचयूएफ बना लो। और क्या होता है ना, जब फैमिली है, जैसे हस्बैंड एंड वाइफ है, उनमें किसी बच्चे का जन्म होता है तो उसको एचयूएफ बना देते हैं। एच जैसे ही बच्चे का जन्म होता है वहां एचयूएफ बन जाता है। चलिए, इसके बाद में तीसरा पर्सन जो हमारे इनकम टैक्स लॉ में है, that is the partnership firm. Firm को एक अलग पर्सन माना जाता है, लेकिन एक चीज ध्यान रखना, firm is always include LLP. LLP हमेशा उसमें इंक्लूड होगी। जो लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप है वो limited liability partnership always include होगी फर्म में। मैं आपको डे वन पे ही बता रहा हूं कि जो भी तुम्हारी पार्टनरशिप फर्म है ना और एलएलपी, इनकम टैक्स में दोनों सेम है, कोई फर्क नहीं है। इनकम टैक्स के लिए both are same, partnership firm as well as the LLP. सिर्फ फर्क एक दो जगह आएगा जहां जो मैं आपको बताऊंगा। एक तो फर्क आएगा आगे जाके हम देखेंगे कि एक तो आपका फर्क आपको देखने को मिलेगा 44 एडी सेक्शन में और 44 एडीए सेक्शन में, जो प्रिजम्पटिव बेसिस टैक्सेशन वाली सेक्शन होती है ना, 6% 8% वाली, वो सेक्शन पार्टनरशिप फर्म ले सकती है बट एलएलपी नहीं ले सकती। सिर्फ ये एक फर्क है जो आपको देखने को मिलेगा। अदरवाइज इन इनकम टैक्स जितने भी हम प्रोविजन पढ़ेंगे, जहां जहां पार्टनरशिप फर्म लिखा हुआ है, it's always include the limited liability partnership firm also, उसमें एलएलपी भी इंक्लूड हो जाएगी। चलिए अब एक और चीज समझना, पार्टनरशिप फर्म के बाद में एक चौथा पर्सन आता है, दैट इज कॉल्ड कंपनी। कंपनी भी आपका एक पर्सन है। अब आप बोलेंगे सर कंपनी का मतलब क्या, तो company means a body corporate. Body corporate either registered in India या रजिस्टर्ड आउटसाइड इंडिया है, उसको अपन बोलेंगे कंपनी। तो इंडियन कंपनी होती है, फॉरेन कंपनी होती है, एक डोमेस्टिक कंपनी और होती है। अब आप बोलोगे ये डोमेस्टिक कंपनी क्या होता है? डोमेस्टिक कंपनी जो है वो डोमेस्टिक कंपनी क्या होता है वो अपन आगे जाके देखेंगे कि डोमेस्टिक कंपनी किसको बोलते हैं। तीन तरह की कंपनी होती है, one is the Indian company, one is the foreign company and one is the domestic company. तो ये डोमेस्टिक कंपनी क्या होता है और इंडियन कंपनी और डोमेस्टिक कंपनी में क्या फर्क है, ये मैं आपको डिविडेंड वाले टॉपिक में सिखाऊंगा। तो जब मैं आपको डिविडेंड सिखाऊंगा वहां पे मैं आपको ये सिखा दूंगा। उसके बाद कंपनी के बाद पांचवें नंबर पे आपका आता है AOP BOI. AOP BOI, AOP BOI means association of person and body of individual. अब आप बोलेंगे ये एओपी बीओआई क्या होता है? तो एओपी बीओआई क्या होता है कि जब कुछ लोग साथ में मिलके कुछ काम करते हैं और वो पार्टनरशिप फर्म या कंपनी का कॉन्स्टिट्यूशन नहीं करते हैं तो उसको बोला जाएगा एओपी बीओआई। एग्जाम्पल के लिए हम लेते हैं जॉइंट वेंचर। एग्जाम्पल के लिए जैसे जॉइंट वेंचर है, हुआ क्या कि मान लो दो लोगों ने कोई जॉइंट वेंचर चालू किया और उन्होंने उसको पार्टनरशिप फर्म का रूप नहीं दिया है या उसको कंपनी का रूप नहीं दिया है, तो उसको एओपी बीओआई माना जाएगा। एक और एग्जांपल लेता हूं, आपने सुना होगा ट्रस्ट, जो ट्रस्ट होते हैं चैरिटेबल रिलीजियस ट्रस्ट, एनजीओज। तो एनजीओज का अगर रजिस्ट्रेशन नहीं कराया और कुछ ट्रस्टी मिलके एक ट्रस्ट चालू करते हैं तो वो भी आपका एओपी बीओआई माना जाएगा। जो एओपी बीओआई माना जाएगा मींस उसको जो है वो एओपी बीओआई माना जाएगा अगर उसका रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है तो that will be treated as a AOP BOI only और एओपी बीओआई की कैटेगरी में आ जाएगा। दोनों में फर्क यह है एओपी और बीओआई में कि in association of person any person can become the member. In AOP any person can become the member. Means अगर मान लो फॉर एन एग्जांपल एक कंपनी है जिसका नाम है केके लिमिटेड और एक बंदा है जिसका नाम है मिस्टर बीबी, तो क्या ये दोनों मिलके एओपी बना सकते हैं? आंसर इज यस, बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। Any person can become the member in the AOP, association of person. But when it's comes to the body of individual ना, देन ओनली इंडिविजुअल मेंबर ही बना सकते हैं बॉडी ऑफ इंडिविजुअल।
ओनली जो इंडिविजुअल मेंबर है, सिर्फ इंडिविजुअल मेंबर है, जैसे मान लो हमारे बैच के जितने भी बच्चे हैं और हमारे बैच के ये जितने भी बच्चे हमने मिलके और एक मान लो कुछ स्टार्ट किया और हम उसको पार्टनरशिप फर्म कंपनी में नहीं ले जाते, तो वो आपका बॉडी ऑफ इंडिविजुअल माना जाएगा। तो बॉडी ऑफ इंडिविजुअल में सिर्फ इंडिविजुअल लोग ही मेंबर बनते हैं, बट एसोसिएशन ऑफ पर्सन में कोई भी पर्सन है वो आपका मेंबर बन सकता है। अब एक और चीज समझना, उसके बाद में पॉइंट नंबर सिक्स में जो आपका पर्सन आता है that is the local authority. एक लोकल अथॉरिटी है, वो लोकल अथॉरिटी भी पर्सन में आता है। लोकल अथॉरिटी का मतलब एग्जांपल के लिए मैं बता दूं, आपके मुंबई में जैसे हमारी बीएमसी है, बृहन्मुंबई मुंबई कॉर्पोरेशन, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, आपके वहां पे जो ग्राम पंचायत है, आपके यहाँ पे जो कंटोनमेंट बोर्ड ग्राम पंचायत वगैरह जो है या फिर नगर पालिका है, तो वो आपका आता है लोकल अथॉरिटी में। और उसके बाद में लास्ट पर्सन की कैटेगरी में आता है आर्टिफिशियल जुरिडिकल पर्सन। ये आर्टिफिशियल जुरिडिकल पर्सन क्या होता है कि जो ऊपर जितने भी दे रखे हैं पर्सन, अगर वो उसमें कवर नहीं होता तो वो आपके आर्टिफिशियल जुरिडिकल पर्सन में कवर हो जाएगा। एग्जाम्पल के लिए आप ले लीजिए, जैसे यूनिवर्सिटी है, कोई यूनिवर्सिटी है तो यूनिवर्सिटी कहां पे कवर होगी, तो यूनिवर्सिटी अगर मान लो वो individual HUF partnership firm company AOP BOI local authority में नहीं आती है तो वो आर्टिफिशियल जुरिडिकल पर्सन में आएगा। जितने देवी देवता वगैरह है करके, ठीक है, जितने भी भाई भगवान के जो देवी देवता वगैरह है, they will covered in the artificial juridical person. So if any person is not covered above, in that case that person will be covered in the AJP, that is artificial juridical person. अब एक चीज समझना आप लोग, सर एक बात बताइए, ये लोग जो है ये पर्सन है, लेकिन ये जो पर्सन है ना, ये पर्सन असेसी कब बन जाएगा? When this person is required to pay tax. Means अगर ये पर्सन है, ये person required to pay tax है, या फिर कोई टैक्स है, फीस है, कोई चार्ज है, कोई इंटरेस्ट है in the income tax act, if that person is required to pay tax, अगर ये रिक्वायर्ड टू पे टैक्स है तो उस केस में ये जो असेसी है ये तुम्हारा पर्सन क्या बन जाएगा, असेसी बन जाएगा। चलिए, ये आपके लिए एक होमवर्क रहा आज के लिए। कोई बोल रहे हैं ट्रस्ट किस में आएगा, आप आज देख के आएंगे करके, ठीक है, आज आप देख के आएंगे और मुझे बताएंगे कल दो तीन चीजें। एक तो कोऑपरेटिव सोसाइटी किस में आएगी, कोऑपरेटिव सोसाइटी है वो कोऑपरेटिव सोसाइटी किस में आएगी। दूसरा, अगर कोई ट्रस्ट जो रजिस्टर्ड है वो ट्रस्ट किस में आएगा। हाँ, तो दो चीजें आप देख के आएंगे और आप मुझे बताएंगे। आप लोग कैसे देख सकते हैं, आपके ऑफिस में जाइएगा, ऑफिस में किसी ट्रस्ट का पेन नंबर लीजिए और पेन नंबर से आपको पता चल जाएगा कि वो कौन से पर्सन की कैटेगरी में आता है। तो आप कोऑपरेटिव सोसाइटी और ट्रस्ट जो है उसका आप देख के आएंगे कि ये कौन से पर्सन की कैटेगरी में आते हैं। That will be your homework, ये आपका होमवर्क रहेगा, थोड़ा आर एन डी करके आएंगे। कोऑपरेटिव सोसाइटी और ट्रस्ट है वो कौन से कैटेगरी में आएगा इसमें से, अगर पर्सन की डेफिनेशन में देखूं तो।
नेक्स्ट पार्ट अपन बात कर रहे हैं सर असेसी कौन होगा, तो assessee is a person who required to pay the tax. अगर कोई person required to pay the tax है तो वो असेसी बन जाएगा। एग्जाम्पल के लिए मैं लूं, जैसे मान लो मैं हूं, मैं पर्सन हूं, आंसर इज यस, मैं पर्सन हूं, लेकिन मेरी जो इनकम है वो हर साल की ढाई लाख रुपए से ज्यादा है, तो क्या मैं असेसी बन गया? आंसर इज यस, मैं असेसी बन गया। तो मैं यहां पे पर्सन भी हूं और मैं असेसी भी बन गया, तो मैं असेसी हो गया करके। अब एक बात समझना, required to pay the tax in income tax, वो पर्सन जो है required to pay the tax या any sum in the income tax, वो पर्सन क्या बन जाएगा? असेसी बन जाएगा। अब यहां पे एक चीज समझना, मैं बोल रहा हूं कि required to pay the tax है या कोई सम है, वो असेसी बन जाएगा। इसके साथ साथ में एक और कॉन्सेप्ट आएगा, बहुत सारी जगह हम देखेंगे कि एक असेसी इन डिफॉल्ट बना दिया जाता है, किसी पर्सन को असेसी इन डिफॉल्ट बना दिया। अब ये असेसी इन डिफॉल्ट का मतलब क्या होता है कि जैसे मान लो आपके ऑफिस में आपके किसी क्लाइंट को एक डिमांड नोटिस आया इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से, और वो डिमांड आप पे ही नहीं कर रहे हो, तो आप डिफॉल्ट में बन जाते हो, असेसी इन डिफॉल्ट। तो असेसी इन डिफॉल्ट बन जाता है कोई पर्सन, तो वो भी आपका असेसी ही माना जाता है। तो असेसी की डेफिनेशन में क्या आएगा? Any person who required to pay tax और any sum under the income tax law, that person is called assessee. या if any person is declared as assessee in default, अगर कोई पर्सन है वो असेसी इन डिफॉल्ट है तो वो पर्सन भी क्या बन जाएगा, तुम्हारा असेसी है, वो असेसी बन जाएगा। You got my point और not? You understood my point और not? Yes sir, we have understood your point. चलिए अब एक और चीज समझना, इधर देखिए, इधर देखिए, मेरी तरफ देखिए, मेरी तरफ देखिए, मेरी तरफ देखिए। तो मैं ऐसा बोल दूं कि all assessees are person but all persons are not assessee. Means ये जो लोग हैं ये तुम्हारे पर्सन तो है, बट ये असेसी तभी बनेंगे जब they required to pay the tax in income tax law, means required to pay any sum in income tax law, तो वो असेसी बन जाएगा, बट अदरवाइज वो पर्सन है। तो you all are the person but not assessee. I am the person as well as I am the assessee. तो मैं असेसी भी हूं और उसके साथ साथ मैं पर्सन भी हूं करके, ठीक है। चलिए अब एक काम करते हैं सर, एक बात बताइए, ये सब्जेक्ट में हम क्या सीखने वाले हैं? तो ये सब्जेक्ट में हम सीखेंगे कि सबसे पहले किसी भी पर्सन की इनकम निकालना और उस इनकम पे टैक्स निकालना, उस इनकम पे इनकम निकालना और उस इनकम पे टैक्स निकालना। इनकम कैसे निकालते हैं? तो इनकम में हमारे इनकम टैक्स में फाइव हेड ऑफ इनकम होते हैं, इंटरमीडिएट में पड़ा हुआ है। सबसे पहला इनकम फ्रॉम सैलरी है, सैलरी के बाद हाउस प्रॉपर्टी है, उसके बाद बिजनेस प्रोफेशन है, कैपिटल गेन है और अदर सोर्सेज है। ये जो पांच हेड होते हैं ना, इस हेड की जो टोटल होती है उसको ग्रॉस टोटल इनकम बोलते हैं। ग्रॉस टोटल इनकम में से आप कुछ डिडक्शन अंडर चैप्टर सिक्स ए है वो आप लेस कर देंगे तो आपके पास बच जाएगा नेट टैक्सेबल इनकम। और ये जो नेट टैक्सेबल इनकम है ना, इस नेट टैक्सेबल इनकम पे आपको टैक्स है वो पे करना रहेगा। ये जो नेट टैक्सेबल इनकम है वो नेट टैक्सेबल इनकम पे आपको टैक्स पे करना रहेगा। अब एक चीज समझना, हम बहुत बार पढ़ते टाइम दो वर्ड यूज करेंगे, one is the previous year और one is the assessment year. तो देखिए हमारे इनकम टैक्स में ईयर कैसे होता है, तो मैं बता दूं ईयर जो है एक हो आपका ईयर हो सकता है कैलेंडर ईयर, बट मैं बता दूं कैलेंडर ईयर जो है उसका अपने यहां पे कोई रिलेवेंस नहीं है। Calendar year means January to December, उसका कोई रिलेवेंस नहीं है। हमारे यहां पे चलता है फाइनेंशियल ईयर, फाइनेंशियल ईयर करके, ठीक है, फाइनेंशियल ईयर। सो हमारे यहां पे फाइनेंशियल ईयर चलता है। अब एक बात समझना, ये फाइनेंशियल ईयर में दो तरह के ईयर होते हैं, one is your previous year and one is your assessment year. अब आप बोलेंगे प्रीवियस ईयर किसको बोलते हैं और असेसमेंट ईयर किसको बोलते हैं, तो देखिए प्रीवियस ईयर बेसिकली उस ईयर को बोलते हैं जिस ईयर में आप इनकम अर्न करते हैं, इनकम अर्न करते हैं उस ईयर को बोला जाता है आपका प्रीवियस ईयर। और असेसमेंट ईयर किसको बोलते हैं, जिस ईयर में उस इनकम पे आप टैक्स पे करते हैं, means you can say that the like year in which person pay the taxes. Pay the taxes का मतलब टैक्स पे करते हैं, उसका असेसमेंट होता है, आप रिटर्न फाइल करते हैं, that is called your assessment year. Previous year वो वाला ईयर जिस ईयर में आप इनकम को कमाते हैं, और असेसमेंट ईयर वो वाला ईयर जिस ईयर में आप उस इनकम पे टैक्स भरते हैं। तो previous year is a year in which you earn the income and assessment year is a year in which you pay the taxes to the government, that is called your assessment year. अब एक चीज समझना, आपके एग्जाम के लिए जो भी हम कंप्यूटेशन करेंगे टोटल इनकम का, टैक्स लायबिलिटी का एंड ऑल, आपके एग्जाम के लिए आपका प्रीवियस ईयर है that is 22-23 for your examination. Your previous year is 22-23 and guys आपका जो असेसमेंट ईयर है that is 23-24 is your assessment year. 22-23 is a previous year and assessment year is 22-23। तो प्रीवियस ईयर अपना कहां से कहां तक चालू होता है, फर्स्ट अप्रैल 2022 से लेके और थर्टी फर्स्ट मार्च 2023। इस पर्टिकुलर पीरियड में आप जो भी इनकम कमाएंगे, इस पर्टिकुलर पीरियड में आपने जो भी इनकम कमाया उस इनकम के पे आपको जो टैक्स भरना है वो आपको इस ईयर में भरना है, दैट इज फर्स्ट अप्रैल 2023 से लेके और थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 तक। सो फर्स्ट अप्रैल 2023 से लेके और thirty first March 2024, that is called your assessment year. So for your examination guys, your previous year is 22-23, assessment year is 23-24. Means अपन जो इनकम कमा रहे हैं वो इस पर्टिकुलर पीरियड में जो इनकम अर्न किया फर्स्ट अप्रैल 2022 से लेके और थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 तक, इस बीच में जितना भी आपने इनकम अर्न किया उस पर टैक्स आपको इस पीरियड में भरना पड़ेगा, उस पीरियड में आपको रिटर्न भरना है, असेसमेंट है वो आपका उस पीरियड में होगा। तो जब भी मैं बोलूं प्रीवियस ईयर 22-23 या असेसमेंट ईयर 23-24 में एक ही बात कर रहा हूं।
मैं उसी ईयर की बात कर रहा हूं, तो मैं प्रीवियस ईयर 22-23 बोलूं या असेसमेंट ईयर 23-24 बोल दूं, इसका मीनिंग सेम है। मैं बहुत बार बोलता हूं income is taxable for the assessment year 23-24 means obviously this income is earn in the previous year 22-23। तो मैं बहुत बार ऐसा बोलूंगा income is earn in like this income tax is required to pay in the previous year 22-23। Previous year 22-23 का मतलब यही हुआ असेसमेंट ईयर 23-24 करके, ठीक है। अब एक चीज समझना सर, आपके एग्जाम के लिए मींस आप लोगों के एग्जाम के लिए सर एक बात बताइए, कौन सा फाइनेंस एक्ट एप्लीकेबल है? That is finance act 2022 is applicable for your examination. Sir if we are appearing for the exam in the May November 2023 या CA CMA final June December 2023, sir हमारे एग्जाम की डेट तक तो ऑलरेडी फाइनेंस एक्ट 2023 आ चुका होगा। Is that act will be applicable for our examination? Answer is no guys, that will not be applicable for your examination. For your examination, always remember whatever amendment made by the Finance Act 2022, only that is applicable for your examination. आपके लिए जो एप्लीकेबल है वो सिर्फ क्या एप्लीकेबल है, दैट इज द, आपके लिए जो एप्लीकेबल है वो फाइनेंस एक्ट 2022 है, यही आपके लिए एप्लीकेबल है, आपके लिए बाकी चीजें एप्लीकेबल नहीं है। लेकिन अगर मैं बात करूं कि आपके एग्जाम से पहले 6 मंथ पहले तक अगर कोई नोटिफिकेशन सर्कुलर आते हैं, that is applicable for your examination. So any notification circular before the 6 month of your examination, suppose you are appearing in the month of November, तो नवंबर से 6 महीने पहले चले जाइए तो आपका थर्टीएथ अप्रैल 2022 23 तक, थर्टीएथ अप्रैल 2023 तक जो भी नोटिफिकेशन सर्कुलर है, obviously that is going to be applicable for your examination. But finance act 2022 only applicable for your examination, finance act 2023 is not going to apply for your examination. चलिए अब एक और चीज समझते हैं, इधर देखिए, अब अपन पढ़ना चालू करते हैं कोई ढंग की चीज करके, ठीक है। तो चलिए हम सबसे पहले चालू करते हैं पहला टॉपिक, और पहला टॉपिक जो कॉम्पैक्ट में दे रखा है, आपके पास कॉम्पैक्ट नहीं है, आपको बुक में देखने की जरूरत नहीं। जब मैं आपको बोलूं बुक में देखना है तभी आपको बुक में देखना है, अदरवाइज आपका पूरा ध्यान यहां होना चाहिए, आप बुक में नहीं देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम चालू करने वाले हैं आज, that is the tax rate, tax rate for assessment year 23-24, या मैं बोल दूं प्रीवियस ईयर 22-23, क्योंकि इनकम आप प्रीवियस ईयर 22-23 में कमाएंगे, उस पर टैक्स है वो 23-24 में पे करेंगे। अब एक चीज समझना, मैंने आपको बोला previous year is a year in which you earn the income, so previous year 22-23, it's start from 1 April 2022 till 31 March 2023, assessment year is the next year. एक चीज ध्यान रखना, assessment year will always be period of the 12 month, means assessment year हमेशा आपका 12 महीने का रहेगा, 12 मंथ का रहेगा। लेकिन गाइस प्रीवियस ईयर है ना, वो आपका 12 मंथ से कम हो सकता है।
प्रीवियस ईयर आपका 12 मंथ से कम हो सकता है। ये कौन से केसेस में हो सकता है? प्रीवियस ईयर है वो आपका 12 मंथ से कम हो सकता है, और ये कौन से केसेस में हो सकता है पता है? प्रीवियस ईयर आपका 12 मंथ से कम हो सकता है, और ये कौन से केसेस में हो सकता है? जैसे आपने बिजनेस ही नया चालू किया है। देयर मे बी पॉसिबिलिटी ना कि you have started the business on the 10 December 2022, So your previous year will start from 10 December 2022 till 31st March 2023. Means आपका ये previous year रहेगा, but assessment year will be of the 12 month. So always remember your assessment year will always be of the 12 month, but previous year may be less than 12 month also if you have started the business in the current year. Means अगर आपने बिजनेस नया चालू किया है या बिजनेस आपने करंट ईयर में स्टार्ट किया है या कोई नया सोर्स ऑफ इनकम इस साल में आया है, तो आपका प्रीवियस ईयर है वो 12 मंथ से कम का हो सकता है करके, ठीक है। But assessment year will always be of the 12 month. चलिए अब एक और चीज समझना, हम पढ़ना चालू कर रहे हैं that is the tax rate for the assessment year 23-24। Sir एक बात बता दीजिए, हमारे एग्जाम के लिए टैक्स रेट है वो टैक्स रेट क्या रहेगा? तो मैं बताऊं, देखिए सबसे पहली चीज, टैक्स रेट है ना वो इनकम टैक्स में दो तरह की होती है। एक तो आपकी है नॉर्मल टैक्स रेट या जिसको मैं जनरल टैक्स रेट बोल सकता हूं, और एक आपकी है स्पेशल टैक्स रेट। तो सबसे पहले एक तो होती है जनरल टैक्स रेट और एक तुम्हारी होती है स्पेशल टैक्स रेट। अब आप बोलेंगे स्पेशल टैक्स रेट क्या होता है? स्पेशल टैक्स रेट है ना, ये आपके इनकम टैक्स में एक चैप्टर में दे रखी है जिसका नाम है चैप्टर नंबर 12 करके। एक चैप्टर होता है इनकम टैक्स एक्ट का चैप्टर 12, और चैप्टर 12 में स्पेशल टैक्स रेट दे रखी है। अब आप बोलेंगे स्पेशल टैक्स रेट का मतलब क्या? तो जैसा आपने कभी सुना होगा कि जो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है ना, उस पर 20% की रेट से टैक्स लगता है। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे 20% की रेट से टैक्स लगता है, ये एक स्पेशल टैक्स रेट है। या फिर आपने सुना होगा short term capital gain triple one A वाला शेयर मार्केट में होता है, उस पर 15% टैक्स लगता है। एज वेल एज आपने ये भी सुना होगा कि अगर वो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन 112A वाला है तो उस पर आपका 10% की रेट से टैक्स लगता है। आपने कभी सुना होगा कि विनिंग की इनकम्स होती है ना, उस विनिंग्स की इनकम पे 30% की रेट से टैक्स लगता है। आपने ये भी सुना होगा कि अभी इंडिविजुअल के लिए एक ऑल्टरनेटिव टैक्सेशन रिजिम और आया है, और ऑल्टरनेटिव टैक्सेशन रिजिम में आपने सुना होगा कि एक सेक्शन है 115 BAC, और वो 115 BAC में आपको पता है 6 स्लैब रेट है, 5%, 10%, 15%, 20%, 25%, 30%, इतनी सारी स्लैब रेट है, स्लैब रेट की टैक्स रेट है। तो वहां वो 115 BAC में टैक्स लगता है स्पेशल रेट से। एज वेल एज द आपने सुना होगा आजकल कंपनी के पास में एक ऑप्शन होता है 115 बी डबल ए में, वो 22% टैक्स भर सकती है। तो ये सब तुम्हारी जो है ना, ये स्पेशल टैक्स रेट है।
और बाकी वाली जो टैक्स रेट है वो जनरल टैक्स रेट है। आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो जनरल टैक्स रेट पढ़ने वाले हैं, हम स्पेशल टैक्स रेट नहीं पढ़ने वाले। आज जो है वो हम क्या पढ़ने वाले हैं करके, ठीक है, वो स्पेशल टैक्स रेट नहीं पढ़ने वाले, हम लोग जो है वो जनरल टैक्स रेट पढ़ने वाले हैं। तो today we are going to start with the general tax rate. हम जनरल टैक्स रेट पढ़ने वाले हैं, स्पेशल टैक्स रेट हम लेटर पार्ट में पढ़ेंगे टॉपिक्स के साथ साथ में। तो जैसे जैसे टॉपिक्स पढ़ेंगे उसके साथ साथ में हम स्पेशल टैक्स रेट पढ़ेंगे। स्पेशल टैक्स रेट है वो हम टॉपिक्स के साथ साथ में पढ़ेंगे, यहां पे नहीं पढ़ने वाले अभी, अभी हम सिर्फ जनरल टैक्स रेट पढ़ेंगे। तो चलिए चालू करते हैं जनरल टैक्स रेट। जो जनरल टैक्स रेट अभी as amended by finance act 2022, तो सर जनरल टैक्स रेट कहां दे रखी है? आप बहुत, आप बोलोगे स्लैब रेट से टैक्स लगेगा, ये कहां लिखा हुआ है सर? ये फाइनेंस एक्ट में लिखा होता है। तो ये जो स्पेशल टैक्स रेट है ना, ये तो आपके इनकम टैक्स एक्ट में दे रखी है, बट जनरल टैक्स रेट होती है ना, ये जनरल टैक्स रेट आपके फाइनेंस एक्ट में दे रखी होती है। तो फाइनेंस एक्ट 2022 में जनरल टैक्स दे रखी है, टैक्स रेट्स दे रखी है। तो चलिए आज अपन जनरल टैक्स रेट चालू करते हैं। जनरल टैक्स रेट में एक चीज ध्यान रखना, सबसे पहले in case of the individual, in case of the individual, in case of the HUF, in case of partnership firm, in case of the AO, sorry, in case of individual, HUF, AOP, BOI and artificial juridical person, ये फाइव लोग जो है ना, ये पांच लोग कौन कौन? Individual, HUF, AOP, BOI, artificial juridical person, ये जो पांच लोग है ना, इनके केस में आपको टैक्स कैसे लगेगा? तो आपको देखना है कि सबसे पहले टोटल इनकम कितना है। तो टोटल इनकम जो अप टू 2,50,000 तक रहेगा उस पे बेटा कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। मींस 2,50,000 तक की इनकम है उस पे कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। और इसको लॉ में बोला जाता है बेसिक एग्जेम्पशन। लॉ में बेसिक एग्जेम्पशन वर्ड यूज नहीं करते, बट हम इसको बोलेंगे बेसिक एग्जेम्पशन। लॉ में इसके लिए एक वर्ड यूज होता है, that is the MANCT, और MANCT का मतलब होता है maximum amount which is not chargeable to tax. Maximum amount which is not chargeable to tax, that is called your basic exemption. So 2,50,000 rupees is a basic exemption. 2,50,000 तक की इनकम पे कोई भी टैक्स नहीं लगता है। अगर आपकी इनकम सिर्फ 2,50,000 है उस पे कोई भी टैक्स नहीं लगता। इसको बोलते हैं MANCT। MANCT का मतलब maximum amount which is not chargeable to tax, that is the 2,50,000। अब एक बात समझना, आपका जो भी इनकम 2,50,000 से ज्यादा वाला रहेगा एंड अप टू 5 लाख तक का जो इनकम रहेगा, मींस 2,50,000 से ज्यादा अप टू 5 लाख, तो उस पे आपका 5% की रेट से टैक्स लगेगा। उसके बाद में जो भी 5 लाख रुपए से ज्यादा है और अप टू आपका 10 लाख रुपए तक का इनकम है उस पे 20% की रेट से टैक्स लगेगा, और 10 लाख रुपए से जितना भी ज्यादा इनकम रहेगा उस पे आपको 30% की रेट से टैक्स लगेगा।
तो सबसे पहले in case of the individual HUF AOP BOI artificial juridical person, इन लोगों के केस में if total income is up to two lakh fifty thousand there is no tax. If it is more than 250 up to 5 lakh there is a 5% tax. More than 5 up to 10 lakh 20% tax. More than 10 lakh it is a 30% tax. अब एक चीज समझना, ये बात हो रही है individual HUF AOP BOI artificial juridical person. अब एक चीज समझना, ये individual HUF AOP BOI artificial juridical person के केस में आपका ये स्लैब रेट रहेगा, भले ये रेजिडेंट है या रेजिडेंट एंड ऑर्डिनरीली रेजिडेंट है या resident but not ordinarily resident है या फिर नॉन रेजिडेंट है। मींस इन सिंपल वर्ड बता दूं, भले ये रेजिडेंट है या नॉन रेजिडेंट है, ये स्लैब रेट रहेगी। Up to two lakh fifty thousand there is no tax, 250 to 5 lakh 5%, 5 lakh to 10 lakh 20%, more than 10 lakh 30%. कौन सी? Total income. Total income means net taxable income. Net taxable income means आप जो डिडक्शन वगैरह यहां पे लेने के बाद जो बचेगा that is called net taxable income. ये वाला इनकम, अगर ये वाला इनकम जो है ये आपका अप टू 2 लाख है तो कोई टैक्स नहीं लगेगा। 2 lakh to 5 lakh 5%, 5 lakh to 10 lakh 20%, more than 10 lakh 30%। चलिए अब एक बात समझना, लॉ मेकर्स बोलते हैं कि अगर कोई पर्सन है ना वो सीनियर सिटीजन है, और सीनियर सिटीजन ऑब्वियसली एक इंडिविजुअली हो सकता है, सीनियर सिटीजन है, सीनियर सिटीजन है, सीनियर सिटीजन किसको बोलेंगे? तो सीनियर सिटीजन को डिफाइन करते हैं कि अगर कोई भी रेजिडेंट इंडिविजुअल है, रेजिडेंट इंडिविजुअल जिसका एज 60 इयर्स और मोर हो गया इन प्रीवियस ईयर, जिसका एज 60 इयर्स और मोर हो गया in previous year, that is called your senior citizen. तो सीनियर सिटीजन को मैंने डिफाइन किया, रेजिडेंट इंडिविजुअल होना चाहिए जिसका एज 60 इयर्स और मोर है in the previous year, that is person is called senior citizen. अब एक चीज समझना, सीनियर सिटीजन के केस में बेटा अप टू 3 लाख तक आपको कोई टैक्स नहीं लगता, means up to 3 lakh is a basic exemption, 3 lakh तक उस पर कोई टैक्स नहीं लगता। उसके बाद में जो भी आपका 3 लाख तक का इनकम है उससे लेके अप टू 5 लाख आपको 5% की रेट से टैक्स लगेगा। उसके बाद 5 लाख से लेके and guys up to 10 lakh तक की इनकम पे आपको 20% टैक्स लगेगा, और 10 लाख से जितना भी ज्यादा इनकम रहेगा उस पे आपको 30% की रेट से टैक्स लगेगा। तो देखिए मैंने क्या बोला, अगर कोई पर्सन सीनियर सिटीजन है तो सीनियर सिटीजन के केस में सीनियर सिटीजन का मतलब रेजिडेंट इंडिविजुअल जिसका एज 60 इयर्स और मोर है इन द प्रीवियस ईयर, उसके लिए 3 lakh is a basic exemption. 3 lakh तक कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। 3 lakh to 5 lakh 5%, 5 lakh to 10 lakh 20%, more than 10 lakh 30%। Sir एक बात बताइए, आप सीनियर सिटीजन को यहां डिफाइन कर रहे हैं, सीनियर सिटीजन के लिए आपने यहां लिखा है रेजिडेंट। एक बात मैं आपको बता दूं, आप पहले से कान खोल के दिमाग में डाल देना, अगर कोई पर्सन है, जैसे मान लो ये पर्सन है, this person is a non resident and that person is having the age of 72 years, is this person is a senior citizen? Answer is no. ये पर्सन सीनियर सिटीजन नहीं है, क्योंकि सीनियर सिटीजन होने के लिए सबसे पहली जरूरत है वो पर्सन रेजिडेंट होना चाहिए। तो अगर कोई पर्सन है, जैसे इस पर्सन का नाम है mister Sam, Sam is a non resident and his age is a 72 years, उसके लिए बेसिक एग्जेम्पशन कितना रहेगा? 3 लाख का रहेगा या फिर 2,50,000 का रहेगा? राइट आंसर इज 2,50,000 रहेगा। राइट आंसर इज 2,50,000 रहेगा because Sam is a non resident. Non resident whatever the age, that person can not be treated as a senior citizen, उसको सीनियर सिटीजन नहीं माना जाएगा। तो देखिए मैंने क्या बोला, नॉन रेजिडेंट अगर किसी का एज 72 इयर्स है तो भी वो सीनियर सिटीजन नहीं है। That person is not a senior citizen because they use the word in the senior citizen resident individual age 60 years और more in a previous year, age 60 years और more in the previous year. अब एक चीज समझना सर, आप बोल रहे हैं एज 60 इयर्स और more in the previous year, answer is yes. Now sir 60 years और more in previous year, previous year means our previous year 22-23, our previous year is a 22-23. So in this previous year, if age is cross 60 years or more, in that case that person will be treated as senior citizen. Now guys, एक एग्जांपल लेते हैं, इधर देखिए, जैसे एक बंदा है जिसका नाम है मिस्टर काका, ये बंदा है जिसका नाम है मिस्टर काका, ये काका का फोटो बना देता हूं। अब मेरी ड्राइंग अच्छी नहीं हो तो ऐसे बुरा मत मानना, ठीक है। वाओ काका। अब एक बात समझना, ये जो काका है इसका डेट ऑफ बर्थ है, वो डेट ऑफ बर्थ है 1 अप्रैल 1963, मींस 1 अप्रैल 1963 का बर्थ है, मींस बड़ा पुराना आदमी है। अब एक बात समझिए, ये बंदा अपना सिक्सटीएथ बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा है, सिक्सटीएथ बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा है, वो कौन सी डेट को करेगा? नॉर्मली आप अपना बर्थडे उसी दिन सेलिब्रेट करते हो जिस दिन आपका बर्थ हुआ था। आंसर इज यस। तो एक बात बताइए, अगर आप यहां पे 60 इयर्स काउंट करेंगे तो 40 इयर्स तो वो और बाकी 20 इयर्स ये, तो ये सिक्सटीएथ बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा है, ये सेलिब्रेट कर रहा है 1 अप्रैल 2023 को। इस डेट को ये सिक्सटीएथ बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा है। लोग इसको हैप्पी बर्थडे बोलने आए हैं, senior citizen sixtieth birthday celebrate कर रहा है 1 अप्रैल 2023 को। अब एक बात समझिए, My question to all of you, अपना जो प्रीवियस ईयर है वो प्रीवियस ईयर कौन सा है? 22-23। So previous year 22-23 will start from 1st April 2022 and it will end by 31st March 2023. अब एक बात समझिए, ये अपना प्रीवियस ईयर है and he is celebrating his birthday exactly after this previous year on the next day when he is cutting the cake. Means people are saying happy birthday to Mr. Kaka. That is on 1st April 2023. मेरा क्वेश्चन आप लोगों से ये है, मेरा क्वेश्चन आप लोगों से ये है कि सर एक बात बताइए, जब ये सिक्सटीएथ बर्थडे इस डेट को सेलिब्रेट कर रहा है तो 60 ईयर का एज कंप्लीट हुआ कब माना जाएगा? Means when it is assumed, when it is like, uh, we will consider that कि he has completed the age of the 60 years. Means 60 year कौन सी डेट को एज कंप्लीट हुआ माना जाएगा? मींस फर्स्ट अप्रैल को 60 इयर्स कंप्लीट हुआ माना जाएगा या फिर लास्ट डेट को, मींस थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 को 60 इयर्स है वो कंप्लीट माना जाएगा। मींस आपकी एज जो है वो 60 इयर्स कब कंप्लीट मानी जाएगी? जिस दिन आप अपना बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हैं उसी दिन या उसके प्रीवियस डे पे, इसका मतलब लास्ट डे पे। चलिए बताइए मुझे कब माना जाएगा, कब माना जाएगा? क्या आपने एज जो है वो 60 इयर्स की कंप्लीट कर दी? एज जो है वो आपने 60 इयर्स की कंप्लीट कर दी, ऐसा कब माना जाएगा? ऑन सेम डेट और on the last date? On same date और ऑन द लास्ट डेट? हम्म, चलिए, so I am getting the lots of answer. Many people are saying 31st March last date, Vidita. Many people says that can no sir on the same date. So what is the right answer? Some people say same date, some people say last date. Right answer मैं आपको बताऊं, राइट आंसर इज, ये मसला जो था, ये जो मामला था, ये सुप्रीम कोर्ट तक गया और सुप्रीम कोर्ट ने फिर एक केस में जजमेंट दिया और सुप्रीम कोर्ट बोलती है कि 60 इयर्स जो एज है वो कंप्लीट मानी जाती है जब भी आप किसी पर्टिकुलर टाइम को कंप्लीट मानोगे ऑन द लास्ट डेट। जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूं, जैसे फॉर एन एग्जांपल एक 17 जुलाई 2022 से कोई चीज चालू हुई तो आप इसको ईयर वन ईयर कंप्लीट कब मानेंगे? तो मैं बोलूं वन ईयर कंप्लीट माना जाएगा ऑन द 16 जुलाई 2023।
सो कोई चीज स्टार्ट हुई इस डेट को 17 July 2022, so can I say that year, year will be completed by the 16 July 2023? So here Supreme Court says that कि his date of birth was 1st April 1963. So he has completed the age of the 60 year on the 31st March 2023. He has completed the age of 60 years on 31st March 2023. It means on the last day only. On the last day only he has completed the age of the 60 year. It means in current year he is going to get the benefit of the enhanced basic exemption of the 3 lakh. Means यहां पे बेटा इस ईयर में उसको 3 लाख का बेसिक एग्जेम्पशन का बेनिफिट यहां पे मिल जाएगा। यहां पे उसको 3 लाख का बेसिक एग्जेम्पशन का बेनिफिट उसको मिल जाएगा। मींस 3 लाख का बेसिक एग्जेम्पशन का बेनिफिट इसको इसी साल में मिल जाएगा। इस काका को यहां पे बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा है 60th on this date, but he has completed the age of the 60 years on 31st March 2023 only. तो बेटा इस प्रीवियस ईयर में उसकी एज कंप्लीट हो गई 60 इयर्स की, तो इसको हायर बेसिक एग्जेम्पशन का बेनिफिट इसी साल में मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये चीज आप याद रखना, बिकॉज कुछ क्वेश्चन ऐसे रहेंगे जिसमें एग्जामिनर ऐसा पूछ सकता है, एग्जामिनर जो है वो एग्जामिनर ऐसा पूछ सकता है कि ये जो बंदा है मिस्टर काका है, काका का लाइक डेट ऑफ बर्थ ये है और आपको इस साल का टैक्स कैलकुलेट करना है, तो ऑब्वियसली आप यहां पे हायर बेसिक एग्जेम्पशन का बेनिफिट लेंगे। चलिए उसके बाद में अपन आगे बढ़ते हैं और अपन बात करते हैं लॉ मेकर्स ने टैक्स रेट दिया सुपर सीनियर सिटीजन के लिए। सुपर सीनियर सिटीजन, अब आप बोलेंगे सुपर सीनियर सिटीजन क्या होता है? तो सुपर सीनियर सिटीजन मींस अगर कोई भी रेजिडेंट इंडिविजुअल है, यहां पे भी रेजिडेंट वर्ड यूज किया है, रेजिडेंट इंडिविजुअल, और रेजिडेंट इंडिविजुअल का एज जो है ना वो 60 इयर्स की जगह आपका 80 इयर्स और मोर है, 80 इयर्स और मोर इन प्रीवियस ईयर। तो प्रीवियस ईयर में अगर उसका एज है वो 80 इयर्स या उससे ज्यादा है तो उसको बोलेंगे सुपर सीनियर सिटीजन। यहां पे 80 इयर्स या उससे ज्यादा है तो उसको बोलेंगे सुपर सीनियर सिटीजन। अब एक बात समझिए, इस सुपर सीनियर सिटीजन के केस में क्या होगा? तो सुपर सीनियर सिटीजन के केस में गाइस अप टू 5 लाख तक आपको कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। Up to 5 lakh there is no tax at all. उसके बाद में जो भी 5 लाख से आपका ज्यादा वाला अमाउंट रहेगा और वहां से लेके और 10 लाख का अमाउंट रहेगा उस पे आपका 20% की रेट से टैक्स लगेगा। उसके बाद में आपका जो 10 लाख से लेके और बेटा जितना भी हायर वाला अमाउंट रहेगा उस पे आपका 30% की रेट से टैक्स लगेगा।
तो अप टू 5 लाख यहाँ पे बेसिक एग्जामिनेशन है सुपर सीनियर सिटीजन के केस में, जिनकी एज 80 इयर्स या उससे ज्यादा है, रेजिडेंट इंडिविजुअल है, तो यहाँ पे बेटा आपका जो है वो एज है वो अगर मान लो 80 इयर्स या उससे ज्यादा हो गया इन द प्रीवियस ईयर, ये सेम कॉन्सेप्ट काका वाला यहाँ पे भी लगेगा, क्योंकि अगर इंस्टेड ऑफ 1963 यहाँ पे मान लो 43 में होता तो यहाँ पे 80th बर्थडे वो सेलिब्रेट करता on the 1st April 2023, then also you will assume that he has completed the age of 80 years on 31st March 2023 only and he can claim the enhanced basic exemption of 5 lakh for the previous year 22-23 के लिए। तो this is called your basic tax rate for the individual HUF AOP BOI artificial juridical person. मैंने क्या बोला? In case of individual HUF AOP BOI artificial juridical person, what is your tax rate? अगर आपका टोटल इनकम अप टू 2,50,000 है, dash 250 to 5 lakh 5%, 5 lakh to 10 lakh 20%, more than 10 lakh 30%. In case of senior citizen, resident individual age 60 years or more in the previous year up to 3 lakh, there is no tax. 3 lakh to 5 lakh 5%, 5 lakh to 10 lakh 20%, more than 10 lakh 30%. उसके बाद में अगर सुपर सीनियर सिटीजन है तो 5 लाख तक कोई भी टैक्स नहीं लगेगा, 5 लाख टू 10 लाख 20%, मोर देन 10 लाख 30%। अब एक और चीज समझना आप लोग यहाँ पे बेटा, ये तो आपको टैक्स लगता है, बट इस टैक्स के साथ साथ में आपको सरचार्ज भी लगेगा। इस टैक्स के साथ साथ में आपको क्या लगेगा, यहां पे सरचार्ज भी लगेगा। तो ये टैक्स के साथ में आपको ऐड करना पड़ेगा सरचार्ज, सरचार्ज भी लगेगा। अब आप बोलेंगे ये सरचार्ज क्या होता है, तो surcharge means there is a additional tax और you can say that the extra tax. अब ये एडिशनल टैक्स क्यों लगता है? क्योंकि एक बात समझिए, अगर आप ज्यादा इनकम कमा रहे हो, if any person is earning the higher income then he has to pay some extra tax, that is called surcharge. तो यहां पे सरचार्ज भी लगता है। सरचार्ज कैसे लगता है? तो individual HUF AOP BOI artificial juridical person, अपन इन लोगों की बात कर रहे हैं, तो इनके केस में सरचार्ज कैसे लगता है? Surcharge depends on your total income, कि आपका टोटल इनकम कितना है। तो अगर आपका टोटल इनकम जो है, टोटल इनकम, टोटल इनकम का मतलब आपका नेट टैक्सेबल इनकम, ये अगर आपका अप टू 50 लाख रुपीस है तो बेटा इस पे कोई भी आपको सरचार्ज नहीं लगेगा। Means total income is up to 50 lakh rupees, means 50 lakh रुपए या उससे कम है तो आपको कोई सरचार्ज नहीं लगेगा। तो जैसे मान लो मेरी इनकम है, तो मेरी इनकम 15-20 लाख ही है, तो उस पर कोई भी सरचार्ज नहीं लगता, मींस टैक्स पे कोई सरचार्ज नहीं, जो टैक्स आएगा वो मुझे पे करना है। लेकिन बेटा अगर किसी का इनकम जो है नेट टैक्सेबल इनकम वो मोर देन 50 लाख है और वहां से लेके 1 करोड़ रुपए तक है, तो सरचार्ज लगेगा 10% की रेट से।
Means if your income is more than 50 lakh up to 1 crore, then on whatever the tax amount, on that tax amount you have to add the surcharge of the 10%. But अगर आपका इनकम 1 करोड़ से ज्यादा है और अप टू आपका 2 करोड़ है तो उसमें सरचार्ज लगेगा आपका 15% की रेट से। अगर आपका इनकम 2 करोड़ से ज्यादा है एंड आपका अप टू 5 करोड़ है तो उस केस में आपको सरचार्ज लगेगा 25% की रेट से। एंड गाइस अगर आपका इनकम 5 करोड़ से भी ज्यादा है, मींस आप तो बहुत ज्यादा रईस हो, individual HUF AOP BOI artificial juridical person, अगर बहुत ज्यादा रोहित रईस लोग हैं जिनकी 5 करोड़ से ज्यादा इनकम है करके, ठीक है, तो उस केस में आपको सरचार्ज कितना लगेगा, 37% सरचार्ज लगेगा। जो भी टैक्स आएगा उस टैक्स में आपको 37% है वो आपको सरचार्ज लगेगा। तो देखिए, if your total income, total income is net taxable income, net taxable income is after claiming deduction and all, net taxable income is up to 50 lakh, there is no surcharge at all. If income is more than 50 lakh up to 1 crore है, means 50 lakh 1 rupees से लेके 1 करोड़ तक है, your surcharge will be 10% on the tax. Means जो भी आपका टैक्स रहेगा ना उस टैक्स पे सरचार्ज लगेगा, टैक्स में आपको 10% ऐड करना है। If it is more than 1 crore up to 2 crore then आप 15% ऐड करेंगे। If it is more than 2 crore up to 5 crore आप 25% ऐड करेंगे। If it is more than 5 crore आप 37% है वो आप सरचार्ज ऐड करेंगे। तो surcharge you have to add on the tax on the total income. So total income पे पहले आपने टैक्स निकाल दिया और उस टैक्स पे आपको फिर क्या करना है, ये सरचार्ज ऐड करना है, 37% surcharge. If your income, net taxable income is more than, ये बोलता है आपको 37% सरचार्ज लगेगा। अरे कैसे लगेगा, मैं गरीब आदमी हूं, मैं बेसिक एग्जेम्पशन का बेनिफिट लेता हूं, स्लैब रेट वाला बंदा हूं करके, ठीक है। तो मेरे केस में जो टैक्स लगता है मुझे बहुत बार तो 87A का रिबेट मिल जाता है, और 87A का रिबेट क्या होता है अपन पढ़ेंगे अभी थोड़ी देर बाद, 12,500 रुपए का मुझे रिबेट मिल जाता है, कोई टैक्स मैं नहीं भरता हूं। तो देखिए, तो यहां पे आपको सरचार्ज लगेगा, but surcharge is depends on your total income. तो टोटल इनकम कितना है उस पर आपका सरचार्ज है वो आपका डिपेंड करेगा। अब एक बात समझना, आपने टैक्स ले लिया, उसमें सरचार्ज ऐड कर दिया, सरचार्ज ऐड करने के बाद हमेशा आपको ऐड करना पड़ेगा हेल्थ एंड एजुकेशन सेस, और हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है वो 4% है। ये आपका 4% की रेट से standard health and education cess है, 4% की रेट से you have to add the 4% of health and education cess करके, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले टैक्स लीजिए, टैक्स पे आप क्या ऐड करिए, सरचार्ज ऐड करिए, और अगर सरचार्ज लगता है तो अदरवाइज आपको हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है वो फिर आपको ऐड करना है 4% की रेट से। So 4% is health and education cess. अब आप बोलेंगे इनकम टैक्स है वो आप गवर्नमेंट किसी भी पर्पस के लिए यूज कर सकती है, सरचार्ज भी किसी भी पर्पस के लिए यूज कर सकती है, but health and education cess है ना, ये सेस स्पेसिफिक पर्पस के लिए कलेक्ट किया जाता है।
मीन्स अगर हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है तो ये वाला अमाउंट जो गवर्नमेंट है वो सिर्फ हेल्थ एंड एजुकेशन सेस के लिए ही, एजुकेशन के लिए ही यूज कर सकती है। तो जो सेस वाला अमाउंट जो गवर्नमेंट कलेक्ट करती है ना, that is utilise towards the specific purpose only, that is health and education. But guys surcharge and income tax का अमाउंट है वो गवर्नमेंट चाहे जहां पे यूज कर सकती है, गवर्नमेंट की मर्जी करके, गवर्नमेंट की जो मर्जी जहां चाहे वहां पे यूज कर सकती है। ठीक, ठीक है। चलिए अब हम एक काम करते हैं, आप लोगों के लिए एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद फिर अपन कंटिन्यू करेंगे। तो आप लोगों के लिए अपन एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। ब्रेक मतलब अपना 10 मिनट का ब्रेक होगा, हर बार 10 मिनट का ब्रेक होगा। और 10 मिनट के ब्रेक में आप ब्रेक में जो भी चाय पीते हैं, कॉफी पीते हैं, पानी पीते हैं, जो पीना है वो पी लीजिए, आराम करिए 10 मिनट, और 10 मिनट के बाद फिर वापस अपन कंटिन्यू करेंगे। So you have break for 10 minutes, after 10 minutes we will start with this part. इसके आगे हम ब्रेक के बाद कंटिन्यू करेंगे।